हेलो फ्रेंड्स, मैं जय, आपका vishesh gyan में स्वागत है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप TALLY में INCOME TAX की एंट्रीज कैसे पास करेंगे। तो आज की वीडियो में जो मैं INCOME TAX की एंट्री बताने जा रहा हूं, ये मैं दो एसएससी को ध्यान में रखते हुए बताने जा रहा हूं, एक इंडिविजुअल एक एचयूएफ। यहाँ पर मैं किसी कंपनी वगैरह या पार्टनरशिप फर्म को ध्यान में रखते हुए एंट्रीज नहीं बता रहा हूं, क्योंकि उनके केस में एंट्रीज थोड़ी सी चेंज हो जाती हैं। अगर आप एक इंडिविजुअल या एचयूएफ की बात कीजिए तो जब भी इंडिविजुअल या एचयूएफ जो INCOME TAX पे करते हैं, उनकी जो ये पेमेंट होती है INCOME TAX की, वो कभी भी पी एंड एल में नहीं जाती है, वो हमेशा उनकी ड्राइंग मानी जाती है, यानी कैपिटल से रिड्यूस होती है। तो उसी चीज को ध्यान में रखते हुए मैं यहाँ पर एंट्रीज बताने जा रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं सारी सिचुएशंस लगभग क्लियर करने की कोशिश करूंगा इसी वीडियो में। अगर आपको कहीं भी लगे कि मैंने कुछ गलत बोला या अगर आपको लगे कि कहीं पर मैंने नॉलेज को स्किप कर दिया है, तो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, तो मैं फिर उसके ऊपर भी ध्यान दूंगा, अगली बार से मैं फिर उसे सुधार लूंगा। तो जहां पर भी आपको कुछ लगे तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले जो मैं कॉन्सेप्ट लूंगा वो कॉन्सेप्ट ये है कि अगर आप एक इंडिविजुअल हैं, सबसे पहले मैं यहाँ इंडिविजुअल को ही टारगेट कर रहा हूं, क्योंकि जैसा मैं इंडिविजुअल के लिए बताऊंगा सेम आपका एचयूएफ के लिए भी एप्लीकेबल हो जाएगा। तो अगर आप एक इंडिविजुअल हैं और इस केस में अगर आपकी कोई टैक्स लाइबिलिटी बनती ही नहीं है INCOME TAX पे करने की, तब तो आपको कोई एंट्री नहीं करनी है। लेकिन यहाँ पर एक दूसरी कंडीशन आपके लिए बन सकती है कि आप भले टैक्स ना पे करें और आपकी कोई लाइबिलिटी नहीं बन रही हो, लेकिन हो सकता है आपका किसी ने टीडीएस काट लिया हो, तो उस सिचुएशन में आप उसकी एंट्री कैसे करेंगे TALLY में, क्योंकि आपको उसका टीडीएस का जो रिफंड है वो तो क्लेम करना ही पड़ेगा जब भी आप अपनी रिटर्न फाइल करेंगे। तो अब वो आप देख लीजिए कि आप कैसे करेंगे। इसके बाद मैं फिर एक सेकंड मतलब यहाँ पर क्वेश्चन रेज करूंगा कि जिसमें आप आ, की लाइबिलिटी बन रही है टैक्स पे करने की और आपके पास टीडीएस अमाउंट भी है जो कि आपका डिडक्ट किया गया है, उसमें से कुछ पोर्शन आपको रिफंड मिलेगा टीडीएस से, तो उस सिचुएशन में कैसे एंट्री करेंगे। तो मैं सारे कॉन्सेप्ट को यहाँ पर अलग-अलग बताऊंगा कि किस सिचुएशन में आपको कैसे एंट्रीज करनी है। तो सबसे पहला मेरा कॉन्सेप्ट ये है कि आपको कोई लाइबिलिटी नहीं है टैक्स पे करने की, आपका किसी ने टीडीएस काट लिया, आप उसके रिफंड के लिए कैसे एंट्रीज पास करेंगे TALLY में। यहाँ पर मैंने कुछ एंट्रीज कर रखी हैं आपको अपनी बात अच्छे से समझाने के लिए। ये मेरी डेमो एंट्रीज है, सिर्फ आपको समझाने के पर्पज से। तो सबसे पहली एंट्री जो मेरी है वो ये है कि मैंने पेमेंट वॉचर में एंट्री की है। यहाँ पर मैंने किसी फर्म को लोन दिया, ये मैं एज्यूम करके चल रहा हूं। तो देखिए यहाँ पर मैंने पेमेंट वॉचर में जो एंट्री की है, डेबिट किया है मैंने उस फर्म को जिसे मैंने लोन दिया है। इसका जो लेजर क्रिएट किया है अंडर लोन्स एंड एडवांसेस में क्रिएट किया है, जो कि बैलेंस शीट में एसेट साइड जाएगा। एक लाख रुपए मैंने दिए हैं और बैंक के थ्रू दिया है, तो मैंने बैंक को क्रेडिट कर दिया है। कैश में भी आप लोन दे सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम लिमिट बीस हजार रुपए है एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर, अ, INCOME TAX एक्ट में। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर कैश का यूज नहीं किया है, बैंक का यूज किया है।
अब इसके अलावा अगर मैं यहाँ पर सेकेंड एंट्री को एज्यूम करके चल रहा हूँ कि जो सामने वाली पार्टी है जिसे मैंने लोन दिया था उसने मुझे पेमेंट कर दी सेम फाइनेंशियल ईयर में विथ इंटरेस्ट। तो यहाँ पर क्या है कि क्रेडिट मैंने किया है इंटरेस्ट ऑन लोन को, जो कि मेरा इनडायरेक्ट इनकम है, और जब इसका लेजर क्रिएट करेंगे तो इनडायरेक्ट इनकम में रखेंगे इसे, और जीएसटी वगैरह नॉट एप्लीकेबल रहेगी। पांच हजार रुपए मुझे इससे रिसीव हुए हैं इंटरेस्ट के रूप में। और फिर मैंने क्रेडिट किया है एच एम एम इंटरप्राइजेस, यानी जिसे मैंने लोन दिया था एक लाख रुपए से मैंने उसे क्रेडिट कर दिया है। उसके बाद बैंक को मैंने आपका डेबिट किया है एक लाख चार हजार पांच सौ रुपए से। यहाँ पर एक लाख चार हजार पांच सौ इसलिए क्योंकि एक लाख प्लस पांच हजार तो हो गए एक लाख पांच हजार, लेकिन जो मेरी सामने वाली पार्टी है उसने मेरा टीडीएस काट लिया टेन परसेंट और वो मेरे बिहाफ पर उसने INCOME TAX डिपार्टमेंट में जमा कर दिया, जो कि मुझे जब मैं रिटर्न फाइल करूंगा तो ट्वेंटी सिक्स ए एस में रिफ्लेक्ट होगा और मैं उसे क्लेम कर सकता हूं अगर मेरी कोई टैक्स लायबिलिटी नहीं बनती है तो। INCOME TAX में कोई टैक्स लायबिलिटी नहीं बनती है तो मैं उसके लिए रिफंड क्लेम कर सकता हूं जो भी मेरा टीडीएस डिडक्ट हुआ है। अब उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ये लेजर लिया हुआ है डेबिट में टीडीएस रिफंडेबल फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस। तो देखिए फ्रेंड्स, आप लेजर का नाम कुछ भी रख सकते हैं, ये नहीं कि जो मैंने रखा है आप वही रखेंगे, आप चाहें तो मेरे जैसा भी रख सकते हैं या जो आपको अच्छा लगे वो आप रख सकते हैं। और ये जो टीडीएस रिफंडेबल का जो मैंने लेजर क्रिएट किया है अंडर करंट एसेट मैंने क्रिएट किया है, ये याद रखिएगा। तो यहाँ पर मैंने फाइनेंशियल ईयर इसलिए डाल दिया ताकि मुझे पता रहे कि ये मेरी जो टीडीएस का जो मैं रिफंड क्लेम कर रहा हूं मैं किस फाइनेंशियल ईयर के लिए क्लेम कर रहा हूं, इसलिए मैंने ये अपनी मार्किंग कर रखी है। ठीक है, इस तरीके से आपको एंट्री कर लेनी है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर एक केस और भी आ सकता है कि सामने वाली पार्टी जिसे आपने लोन दिया था उसने आपको पेमेंट नहीं की, उसने जो आपका इंटरेस्ट बना उसने अपने बुक्स में उसे कैरी कर लिया है नेक्स्ट ईयर के लिए, तो उस सिचुएशन में कैसे एंट्री होगी। फ्रेंड्स अब हम अपना नेक्स्ट केस देखते हैं कि नेक्स्ट केस में आपको कैसे एंट्री करनी है। जो कि मैंने आपको बताया कि जो आपकी पार्टी है जिसे आपने लोन दिया है वो आपको सेम फाइनेंशियल ईयर में आपकी जो प्रिंसिपल अमाउंट है उसे पे नहीं करती है, बल्कि जो इंटरेस्ट अमाउंट उसने क्रेडिट कर रखा है अपने बुक्स में वो भी आपको पे नहीं करती है। वो दोनों अमाउंट को कैरी करके नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में ले जाती है। और जो आपका इंटरेस्ट बना था उन्नीस बीस में, फॉर एग्जांपल अगर मैं उन्नीस बीस फाइनेंशियल ईयर की बात करूं तो उस पर जो आपका इंटरेस्ट बना था उसके ऊपर जो टीडीएस था वो डिडक्ट करके INCOME TAX डिपार्टमेंट को जमा भी कर देती है, लेकिन आपको मतलब एक्चुअली उन्नीस बीस में न तो प्रिंसिपल अमाउंट मिलता है न इंटरेस्ट मिलता है, वो आपका कैरी हो जाता है उसके बुक्स में और आपके बुक्स में। तो उस सिचुएशन में आप इसकी एंट्री कैसे करेंगे? कई लोग ऐसा करते हैं फ्रेंड्स, वो लोग सिर्फ कैरी करके ले जाते हैं, एक्चुअल में पे नहीं करते हैं, बाद में जाकर जब लास्ट एकदम टाइम आता है तब पे करते हैं। तो उस सिचुएशन में आप जर्नल वाउचर में एंट्री करेंगे, डेबिट करेंगे जो आपकी पार्टी है जिसे आपने लोन मतलब दिया था, उसे आप यहाँ पर डेबिट करेंगे पैंतालीस सौ रुपए से, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर पैंतालीस सौ रुपए से आप उसे डेबिट करेंगे, क्योंकि पांच सौ रुपए जो आपके हैं उसने उसे INCOME TAX डिपार्टमेंट में टीडीएस के नाम से जमा कर दिया है। अब यहाँ पर डेबिट होगा हमारा टीडीएस रिफंडेबल का जो लेजर है वो पांच सौ रुपए से, और क्रेडिट होगा इंटरेस्ट ऑन लोन पूरे पांच हजार रुपए से। इस तरीके से ये एंट्री होगी। तो देखिए फ्रेंड्स, हम इसी एंट्री को लेते हुए अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए इस केस में बैलेंस शीट में लगभग आपका जो टीडीएस की अगर आप बात कीजिए, जो टीडीएस का लेजर है और जो टीडीएस का फैक्ट है वो सेम पड़ने वाला है, चाहे आपको पेमेंट मिली हो या ना मिली हो। दोनों सिचुएशन में आपका जो टीडीएस का अमाउंट है वो आपको करंट एसेट में डेबिट साइड ही रिफ्लेक्ट होने वाला है। तो हमें अभी इसी को ही कैरी करके चलना है। तो अब सपोज कीजिए कि आपका ये फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस है, यहाँ पर टीडीएस अमाउंट आपको रिफ्लेक्ट हो रहा है डेबिट साइड, और आपकी कोई INCOME TAX liability नहीं बन रही है गवर्नमेंट को पे करने की। तो जाहिर सी बात है उस सिचुएशन में जब आप फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस में अपनी रिटर्न फाइल करेंगे तो इस अमाउंट को आप क्लेम करेंगे गवर्नमेंट से। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में। हमारा उन्नीस बीस में यही काम था, इस सिचुएशन में, इस एग्जांपल में हमारा उन्नीस बीस में इतना ही काम था, इतनी ही एंट्री करनी थी। तो अब आपका अगर कोई दूसरा केस है, किसी और केस में आपका टीडीएस डिडक्ट हुआ है, तो एंट्री लगभग ऑलमोस्ट यही होने वाली है फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस की अगर मैं बात करूं तो। अब हम फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस में चलेंगे और वहां पर हम देखेंगे कि जब आपको एक्चुअली आपका रिफंड मिलेगा और विथ इंटरेस्ट मिलेगा, क्योंकि आपको जो आपका टीडीएस का जो रिफंड आता है उसके साथ आपको इंटरेस्ट भी आती है, तो उसकी एंट्री आपको कैसे करनी है नेक्स्ट ईयर में, यानी असेसमेंट ईयर में आपको उसकी एंट्री कैसे करनी है। तो अब चलते हैं, हम देख लेते हैं फ्रेंड्स। अब यहाँ पर देखिए असेसमेंट ईयर बीस इक्कीस, यानी ये जो मेरा असेसमेंट ईयर बीस इक्कीस है ये मेरी फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस का असेसमेंट ईयर है। तो यहाँ पर जब मुझे रिफंड मेरा आ जाएगा, टीडीएस का रिफंड जब INCOME TAX डिपार्टमेंट से आ जाएगा, तो उस टाइम पर मैं क्या एंट्री करूंगा। और यहाँ पर मैं एक बात और क्लियर कर दूं, कई लोग ये सोच रहे होंगे कि हमें कई बार आ, मतलब असेसमेंट ईयर जो बीस इक्कीस है इसमें हमें रिफंड नहीं आता है, हमें उसके बाद आता है रिफंड, क्योंकि हमने जो रिटर्न फाइल की है वो इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को फाइल की है, तो उस सिचुएशन में हमें जो रिफंड आएगा वो तो उसके बाद आएगा। तो जिस भी ईयर में आपको रिफंड आए, यहाँ पर अगर आप इस तरीके से समझना चाहते हैं तो आप ये समझ लीजिए कि जिस भी ईयर में आपको रिफंड आ जाता है INCOME TAX डिपार्टमेंट से, उस टाइम पर आपकी यही एंट्री होने वाली है। अगर असेसमेंट ईयर में आ जाता है तो तो ठीक है, अगर उसके बाद आता है, उसके बाद जो भी सब्सिक्वेंट ईयर है वहां पर अगर इन, जो भी इंटरेस्ट है या जो आपका टीडीएस रिफंडेबल अमाउंट है अगर आता है तो वहीं पर एंट्री करेंगे, ठीक है। एंट्री यही होने वाली है। रिसीट वाउचर में इसकी एंट्री करेंगे टैली के केस में, और यहाँ पर क्रेडिट करेंगे टीडीएस रिफंडेबल का जो हमारा लेजर था, जो कि मैंने आपको दिखाया था कैसे बनेगा, पांच सौ रुपए से हमारा पांच सौ ही आने वाला था।
और यहाँ पर इंटरेस्ट ऑन टीडीएस रिफंड, हमें टीडीएस का जो हमारा अमाउंट रहता है उसके ऊपर इंटरेस्ट मिलता है, जैसा कि मैंने बताया, इससे भी आप क्रेडिट करेंगे। और ये जो इंटरेस्ट ऑन टीडीएस रिफंड है इनडायरेक्ट इनकम है हमारी, और जो भी हमें अमाउंट मिलेगा यहाँ पर सिर्फ मैंने एज्यूमिंग पर्पस के लिए इस तरीके से बनाया है, पंद्रह रुपए मुझे मिल गए। और उसके बाद बैंक में हमें, क्योंकि ये बैंक में आ रहा है तो बैंक का जो अमाउंट है वो 515 से हम डेबिट कर देंगे। इस तरीके से इसकी एंट्री होगी। और मैं यहाँ पर फ्रेंड्स ये भी बता दूं, ये जो आपको इंटरेस्ट मिलता है टीडीएस के अमाउंट पर, ये आपका इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होता है। जिस भी ईयर में आपको ये जो इंटरेस्ट है वो रिसीव होगा, उस ईयर की जब आप रिटर्न फाइल करेंगे उसके असेसमेंट ईयर में, तो वहां पर इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस में आप इस इंटरेस्ट को दिखाएंगे। ये जो भी अमाउंट हो, दस रुपए हो, दस हजार हो, जो भी अमाउंट हो, वो आप वहां पर दिखाएंगे, क्योंकि ये टैक्सेबल होता है इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस में। फ्रेंड्स अभी तक आपकी दो सिचुएशन क्लियर हो चुकी है। पहली सिचुएशन ये कि अगर आपकी कोई INCOME TAX में टैक्स लायबिलिटी नहीं है, किसी ने आपका टीडीएस नहीं काटा, आपने INCOME TAX में कोई एडवांस टैक्स नहीं जमा की है, तो आपको कुछ नहीं करना है, किसी भी प्रकार की कोई भी एंट्री टैली में INCOME TAX को लेते हुए नहीं पास करनी है। दूसरी सिचुएशन ये है जो कि मैंने आपको बताया कि आपकी कोई टैक्स लायबिलिटी नहीं है INCOME TAX में टैक्स पे करने की, ना ही आपने कोई एडवांस टैक्स पे की है, लेकिन आपका किसी ने टीडीएस काट कर जमा कर दिया INCOME TAX डिपार्टमेंट में, जिसकी आपको रिफंड क्लेम करनी है, तो वो एंट्री तो आप समझ चुके हैं। अब मैं तीसरी सिचुएशन ले रहा हूं जिसमें कि आपकी टीडीएस तो किसी ने काटी ही काटी है, लेकिन आपकी जो टैक्स लायबिलिटी INCOME TAX में वो भी पे करने की बन रही है, आपको INCOME TAX भी पे करना है। तो उस सिचुएशन में आप टैली में एंट्री कैसे करेंगे किसी फाइनेंशियल ईयर में। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो टीडीएस की एंट्री है जो कि मैंने आपको समझाई कि दो एंट्री आप कर सकते हैं। अगर आपको सेम फाइनेंशियल ईयर में आपकी पेमेंट रिसीव हो जाती है विथ इंटरेस्ट, तो आप उसकी एंट्री रिसीट वॉचर में करेंगे। तो अगर आपको रिसीव हो जाती है पेमेंट सेम फाइनेंशियल ईयर में, तो आप रिसीट वॉचर में एंट्री उसी तरीके से करेंगे जैसे मैंने अभी आपको बताया। इस केस में भी वैसे ही एंट्री होगी टीडीएस की। तो अगर पेमेंट रिसीव हो गई तो रिसीट वॉचर में आप एंट्री कर लेंगे, जो कि मैंने आपको पहले बता दिया। इसके अलावा अगर आपका जो टीडी जो इंटरेस्ट का अमाउंट है या जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो आपका जो जिसे आपने लोन दिया है वो कैरी फॉरवर्ड कर रहा है नेक्स्ट ईयर में, तो उस केस में मैंने आपको जर्नल वॉचर में एंट्री बताई जो कि आपको स्क्रीन पर अब रिफ्लेक्ट हो भी रही है। इस तरीके से एंट्री कर लेंगे इस केस में भी। जो ये मैं अब तीसरी सिचुएशन बता रहा हूँ, यहाँ पर टीडीएस की एंट्री सेम होने वाली है। तो आपके सामने दो केस है। एक केस है कि अगर रिसीव हो जाती है तो रिसीट वॉचर में एंट्री करेंगे, रिसीव नहीं होती है तो जर्नल वॉचर में करेंगे। इसके अलावा एक केस एक और बनता है जो मैंने प्रीवियस आपको नहीं बताया, वो ये कि सिर्फ आपको इंटरेस्ट का अमाउंट रिसीव होता है, प्रिंसिपल अमाउंट रिसीव नहीं होता है। जैसे मैं एक बार वो एंट्री एक बार आपको करके दिखा भी देता हूँ ताकि आपको इजिली समझ में आ सके। यहाँ पर मानकर चलिए मुझे सिर्फ आ, मतलब जो इंटरेस्ट का अमाउंट है वो दिया है, मेरे जिससे मैंने लोन दिया था उसने मुझे सिर्फ इंटरेस्ट का अमाउंट दिया है, प्रिंसिपल अमाउंट नहीं दिया है। तो उस केस में यहाँ पर इंटरेस्ट ऑन लोन पाँच हजार रुपये डेबिट होगा हमारा बैंक, बैंक कर लेंगे डेबिट पैंतालीस सौ, और उसके बाद यहाँ पर टीडीएस का ये जो लेजर है 500 से हमारा डेबिट हो जाएगा। तो इस तरीके से एंट्री कर लेंगे अगर सिर्फ आपको इंटरेस्ट उसने एक्चुअली पे कर दिए सेम ईयर में तो। तो यहाँ पर मैंने तीनों सिचुएशन क्लियर कर दी कि तीनों सिचुएशन में कोई भी सिचुएशन हो टीडीएस के केस में तो आप इसी तरीके से एंट्री करेंगे, जो भी मैं केस आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये अराइज होता है कि जो हमें INCOME TAX पे करनी है उसकी एंट्री हम कैसे करें फाइनेंशियल ईयर में। जिस फाइनेंशियल ईयर की हमें टैक्स पे करनी है उस फाइनेंशियल ईयर में हम जो INCOME TAX की लाइबिलिटी है उसकी एंट्री हम कैसे करें। तो देखिए उसकी एंट्री मैंने ऑलरेडी कर रखी है, मैं एक बार आपको दिखा देता हूं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसकी एंट्री फाइनेंशियल ईयर 19-20 में कैसे होगी। यहाँ पर मेरा एग्जांपल फाइनेंशियल ईयर 19-20 है, इसीलिए मैं बार-बार 19-20 को दोहराता हूं। आपका जो भी फाइनेंशियल ईयर हो, जिस भी ईयर की आप टैक्स पे करने जा रहे हो INCOME TAX की, उस ईयर में जाकर आपको यही सारी एंट्री करनी है। तो ये एंट्री आपको करनी किसमें, जर्नल वॉचर में करनी है और लास्ट डेट को करनी है, 31 मार्च को ये एंट्री आपको करनी है। कोई भी फाइनेंशियल ईयर हो उसकी 31 मार्च को ही ये एंट्री होगी और इसे हम प्रोविजन एंट्री बोलते हैं, क्योंकि हमने जो फाइनेंशियल ईयर है जिसके लिए हम टैक्स पे कर रहे हैं उस ईयर में हमने टैक्स पे नहीं की है। एक्चुअली हम जो इसकी टैक्स पे करेंगे हम असेसमेंट ईयर में करेंगे। जैसे कि मेरी अगर फाइनेंशियल ईयर 19-20 है तो हम मैं जो इसकी टैक्स पे करूंगा, मैं इसकी टैक्स पे करूंगा असेसमेंट ईयर 20-21 में। जब मैं सेल्फ असेस करूंगा अपनी जो भी मेरी इनकम है, उसके बाद जो भी डिडक्शंस वगैरह माइनस करने के बाद जब मुझे पता चलेगा कि मुझे इतनी टैक्स पे करनी है रिटर्न फाइल करते वक्त, उस टाइम पर मैं उसे पे करूंगा। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको फाइनेंशियल ईयर, जो भी फाइनेंशियल ईयर है, जैसे मेरे केस में 19-20 है, वहां पर एक प्रोविजन एंट्री पास करनी पड़ेगी कि आपकी कितनी लाइबिलिटी बनती है गवर्नमेंट को टैक्स पे करने की। तो नॉर्मली देखा जाए तो 31 मार्च तक आपको पता चल ही जाता है, शाम तक रात तक, कि मुझे इतना पे करना पड़ेगा, क्योंकि आप एक अंदाज तो लगा ही सकते हैं अगर आप टैली में एंट्री कर रहे हैं कि इतना मेरा प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट मेरा इतना है, इसके बाद डिडक्शंस इतनी लूंगा तो मुझे इतनी पे करनी पड़ सकती है। हो सकता है आप जो यहाँ पर प्रोविजन एंट्री पास करें, हो सकता है इससे ज्यादा आपको टैक्स पे करनी पड़, पड़ जाए, हो सकता है कम टैक्स पे करनी पड़ जाए, हो सकता है कोई डिडक्शन आपसे छूट जाए इकतीस मार्च को, या हो सकता है आपने जो एक्सपेंसेस बुक करके रखे हैं पी एंड एल में आपका कुछ एक्सपेंस डिसअलाउ हो जाए, तो उस केस में आपको ज्यादा टैक्स पे करनी पड़ जाए। जब आप सेल्फ असेस करेंगे असेसमेंट ईयर में और जब टैक्स पे करेंगे तो उस टाइम पर हम ये जो असेसमेंट ईयर है वहां पर जाकर हम इसकी एंट्री को ठीक कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स फिर भी आपको एक एंट्री पास करके रखनी पड़ेगी अपनी फाइनेंशियल ईयर में 31 मार्च को कि हमें इतनी गवर्नमेंट को टैक्स पे करनी है। तो देखिए यहाँ पर जो आप ये एंट्री करते हैं, मैंने आपको पहले ही बता दिया कि हो सकता है आपको कम टैक्स पे करनी पड़े, ज्यादा टैक्स पे करनी पड़े। ये एक आप अनुमानित एंट्री कर रहे हैं, यानी एस्टिमेटेड एंट्री है ये। आप एक अपनी एस्टिमेटेड इनकम को माइंड में जनरेट कर रहे हैं कि इतना ही मेरी इनकम ठहरने वाली है सारे एक्सपेंसेस को घटाने के बाद, सारे डिडक्शंस को घटाने के बाद, उस बेसिस पर आप ये एंट्री कर रहे हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर एक एंट्री करेंगे, अनुमानित एंट्री ही करेंगे, लेकिन करेंगे जरूर। अब यहाँ पर मैं एक ट्रिक बता रहा हूँ, जो उन लोगों के लिए जिन लोगों को ये एंट्री करना डिफिकल्ट लगता है। तो देखिए यहाँ पर एक ट्रिक है, लेकिन उसे ध्यान से सुनिएगा। जैसे कि मानकर चलिए मेरी फाइनेंशियल ईयर 19-20 है, असेसमेंट ईयर 20-21 है। तो नॉर्मली अगर देखा जाए तो हम 31 जुलाई तक अगर हम बिलेटेड रिटर्न फाइल नहीं करते हैं और हम इंडिविजुअल हैं, हमारा ऑडिट नहीं होता है, तो हम नॉर्मली इकतीस जुलाई तक रिटर्न फाइल कर देते हैं। कई लोग तो उसके बाद भी करते हैं, लेकिन नॉर्मली मैं बात करूं तो इकतीस जुलाई तक हम कर देते हैं। तो उस केस में जब आप रिटर्न फाइल करते हैं तो रिटर्न फाइल करने से पहले आप एक कंप्यूटेशन तैयार करते हैं जिसमें आपको पता चलता है कि इतनी डिडक्शंस है, इतना मेरा प्रॉफिट है, इतनी मेरी एक्सपेंसेस है, उसके बाद मुझे इतनी टैक्स पे करनी है। और रिटर्न फाइल करने से पहले आप टैक्स भी पे कर देते हैं, यानी आपको रिटर्न फाइल करने से पहले पता है कि मेरी कितनी टैक्स बन रही है जो मुझे पे करनी है। तो उस केस में आप जाकर बैक डेटेड एंट्री तो कर ही सकते हैं टैली में, आप उस टाइम पर भी जाकर इकतीस मार्च को प्रोविजन एंट्री कर सकते हैं टैली में फाइनेंशियल ईयर में जाकर, और उस टाइम पर आपकी कोई गलती होगी नहीं क्योंकि जितनी टैक्स आपने पे की है सेम एंट्री आप वहां जाके कर रहे हैं। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। अगर आपने इकतीस मार्च को एंट्री नहीं की है तो आप बैक डेटेड भी जाकर एंट्री कर सकते हैं और उसका इफेक्ट आपको जो नेक्स्ट ईयर है, जिस समय आप जो अपनी टैली के डेटा को कैरी करते हैं नेक्स्ट ईयर में, वहां ऑटोमेटिक पड़ जाएगा अगर आपने पीरियड चेंज करके उसे ट्रांसफर किया होगा तो। अगर आपने स्प्लिट किया होगा अपनी कंपनी को तो उस केस में आपको मैनुअली जाके नेक्स्ट ईयर में, जो कि हमारा असेसमेंट ईयर है, वहां पर इसका इफेक्ट दिखाना पड़ेगा। प्रोविजन एंट्री का इफेक्ट वहां पर जाके आपको मैनुअली दिखाना पड़ेगा अगर आपने इकतीस मार्च को एंट्री पास नहीं की, आपने बैक डेटेड एंट्री की है तो। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर अब मैं वो सारी एंट्री के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ कि आप बैक डेटेड कैसे करेंगे। अब मैं यहाँ पर जो प्रॉपर तरीका है कि आपने अगर इकतीस मार्च को एंट्री करनी है तो आप कैसे करेंगे, अब मैं उसकी बात कर रहा हूँ। ठीक है, अगर वो जो बैक डेटेड एंट्री है उस केस में भी आपकी एंट्रीज लगभग वैसे ही रहेंगी जैसे मैं अब आपको आगे बताऊंगा। खाली वहां पर क्या होगा कि आपका डिफरेंस नहीं आएगा क्योंकि आपने जो एक्चुअल टैक्स पे किया उतनी ही आपने जाकर प्रोविजन एंट्री पास की है, तो उस केस में डिफरेंस नहीं आएगा। बाकी सारा कॉन्सेप्ट सेम होने वाला है उस केस में भी। ठीक है, तो यहाँ पर मैं ये नहीं मान रहा हूँ कि मैंने टैक्स पे किया उसके बाद मैं आके बैक डेटेड एंट्री कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं ये मानते हुए चल रहा हूँ कि मैंने इकतीस मार्च को ही प्रोविजन की एंट्री कर ली है। तो यहाँ पर क्या करना है, आपको डेबिट करना है कैपिटल को। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इंडिविजुअल और एचयूएफ के केस में आपकी जो आप टैक्स पे करते हैं INCOME TAX की, वो आपकी आपके कैपिटल से रिड्यूस होती है, यानी उसे ड्राइंग माना जाता है, वो आपके पी एंड एल में नहीं जाती है। तो यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल मैंने फोर हंड्रेड रुपीज अनुमानित किया है कि मुझे इतनी टैक्स पे करनी है, डेबिट किया मैंने कैपिटल को और क्रेडिट किया है मैंने income tax payable for financial year उन्नीस बीस के लेजर को, जो कि मेरा करंट लाइबिलिटीज यानी प्रोविजन के अंदर है। मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने लेजर क्रिएट किया है और यहाँ पर मैंने इस तरीके से क्यों लिखा है INCOME TAX पेबल, यानी अभी मैंने पे नहीं किया है और मैंने यहाँ पर मार्किंग कर दी है आ, मतलब फाइनेंशियल ईयर 19-20 का ये मेरा टैक्स है, क्योंकि आपको मैं बता दूं INCOME TAX में जिस ईयर का टैक्स होता है उसी ईयर के लिए आप पे कर सकते हैं। ऐसा नहीं मानकर चलिए आपने इस ईयर में ज्यादा पे कर दिया है टैक्स। फॉर एग्जांपल आपको अगर मैं एडवांस टैक्स की बात करूं कि एडवांस टैक्स आपने उन्नीस बीस में ज्यादा पे कर दिया है तो वो आपको बीस इक्कीस में रिफंड आएगा। ऐसा नहीं हो सकता है कि आप बीस इक्कीस की जो टैक्स लाइबिलिटी है उसको एडवांस के साथ एडजस्ट कर लें, वैसा नहीं होता। INCOME TAX में जिस ईयर की टैक्स है उसी ईयर में वो एडजस्ट होती है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर मार्किंग करना जरूरी होता है। इस तरीके से एंट्री कर लेंगे। अब पी एंड एल देख, सॉरी बैलेंस शीट आप देख लीजिए। यहां पर आप देख सकते हैं कि आपको रिफ्लेक्ट होगा उन्नीस बीस में कि इतनी मेरी लाइबिलिटी है पे करने की। आप अंदर जाएंगे, प्रोविजन में देखेंगे, क्रेडिट साइड आपको रिफ्लेक्ट हो रहा है कि इतना मुझे पे करना है। ये इसलिए किया जाता है ताकि आपकी प्रॉपर अकाउंटिंग भी मेंटेन रहे, आपको पता भी रहे कि मुझे एक्चुअली कितना पे करना है, किसे क्या क्या पे करना है। तो आपको अगर आप बुक ही, बुक ही नहीं करेंगे इसकी प्रोविजन एंट्री तो आपको पता कैसे चलेगा कि मुझे INCOME TAX को इतना टैक्स पे करना है। आपकी बैलेंस शीट में तो ये कभी रिफ्लेक्ट होगा ही नहीं। इसके बाद यहाँ पर टीडीएस हमारा एज it अभी दिखेगा क्योंकि अभी मैंने उसे क्लेम नहीं किया है और ना ही मेरे पास पैसे वापस आए हैं। अब ये जो एंट्री है जो मैं क्लेम करूंगा या टैक्स पे करूंगा, इसकी एंट्री मैं असेसमेंट ईयर में करूंगा। तो अब मैं फिर से अपनी पीरियड चेंज कर ले रहा हूं और उसके बाद मैं आपको दिखा रहा हूं कि असेसमेंट ईयर में अब आप इसकी एंट्रीज कैसे करेंगे। जो फाइनेंशियल ईयर है वहां पर तो सिंपल एंट्री है, इकतीस मार्च को आप एक प्रोविजन एंट्री पास कर लें। मैंने आपको दो सिचुएशन बता दिए, या तो आप एस्टिमेटेड अर्निंग के ऊपर वहां पर एक प्रोविजन एंट्री पास कर लीजिए, या इसके अलावा आप बैकडेटेड एंट्री कर लीजिए। तो आपके पास दोनों ऑप्शंस है। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं हम आ चुके हैं असेसमेंट ईयर में, ठीक है। यहाँ पर अभी भी आपको रिफ्लेक्ट हो रहा है प्रोविजन में चार सौ रुपए और टीडीएस रिफंडेबल पांच सौ रुपए। अब देखिए क्योंकि यहाँ पर जो मेरा टीडीएस का अमाउंट है वो ज्यादा है मेरा, ठीक है। तो अब मुझे यहाँ पर सबसे पहले एक एडजस्टमेंट एंट्री करनी होगी जर्नल वॉचर में, यानी मुझे जो टैक्स पे करनी है वो मुझे मेरे टीडीएस से पे करनी है। तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ डेट ले लेता हूँ एक सात, मान लीजिए मैं एक सात को ही टैक्स की पेमेंट कर रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं रिटर्न एक सात को ही फाइल कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा, जो मेरा अमाउंट है इसका आपको प्रो, प्रोविजन का, वो मैं यहाँ पर लूंगा। प्रोविजन का जो मैंने बनाया था इनकम टैक्स पेबल का, यहाँ पर फोर हंड्रेड रुपीज, ठीक है। डेबिट करूंगा, डेबिट करते ही वो मेरा बैलेंस यहाँ से नील हो चुका है। और क्रेडिट मैं करूंगा जो मेरी टीडीएस का लेजर है चार सौ रुपये से, हो गया। अब देखिए यहाँ पर बैलेंस शीट में आप देखिएगा कि यहाँ पर मेरे पास जो प्रोविजन है वो यहाँ से ब्लैंक हो चुका है और जो टीडीएस है वो एक सौ रुपये मुझे बाकी रह गया है रिफंड लेना। तो मानकर चलिए मुझे जब भी रिफंड आ जाए, फॉर एग्जांपल मानकर चलिए मुझे एक दस को रिफंड आ जाता है गवर्नमेंट से, तो यहाँ पर मैं रिसीट वाउचर में उसकी एंट्री कर लूंगा। मुझे रिफंड आया है टीडीएस का बैंक में। तो यहाँ पर मेरा टीडीएस होगा सौ रुपये क्रेडिट रिसीट वॉचर में। और उसके बाद फिर जो इंटरेस्ट का मैंने जो आपको बताया था कि इंटरेस्ट भी मिलती है टीडीएस अमाउंट पर, मानकर चलिए पाँच रुपये मिली। मैं यहाँ पर सिर्फ एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, ये कोई फिगर एक्यूरेट नहीं है बैंक में। इस तरीके से आपकी एंट्री होगी। तो आपके सामने ये जो तीसरा केस था ये भी सॉल्व हो चुका है कि इस सिचुएशन में आपको एंट्री कैसे करनी है। अब मैं चौथा केस लेता हूं जिसमें मेरा टीडीएस अमाउंट नहीं है, सिर्फ मेरी टैक्स लाइबिलिटी है गवर्नमेंट को पे करने की, तो उस केस में आप कैसे एंट्री करेंगे। तो चलिए एक बार हम जल्दी से जाकर फाइनेंशियल ईयर एक चार में जाकर, एक चार उन्नीस में जाकर सारी चेंजेस कर लेते हैं। फ्रेंड्स हमारी जो चौथी सिचुएशन है इसके अंदर हमारी सिर्फ एक एंट्री पास होगी फाइनेंशियल ईयर में। जैसे कि मेरा केस उन्नीस बीस का है तो उन्नीस बीस फाइनेंशियल ईयर में हमारी सिर्फ एक एंट्री पास होगी जर्नल वॉचर में provision for income tax payable की, जो कि आपको स्क्रीन पर रिफ्लेक्ट हो रही है और जो कि मैंने प्रीवियसली एंट्री पास की थी वही एंट्री यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो रही है। वही एंट्री आपको यहाँ पर पास करनी है। जो भी आप एक एस्टिमेट कर रहे हैं कि आपको इतना टैक्स पे करना है तो उतना आप अमाउंट ले लेंगे और इसी तरीके से एंट्री पास करेंगे इकतीस मार्च को जर्नल वॉचर में। यहाँ पर मैंने जो टीडीएस का अमाउंट था जो कि मुझे रिसीव हुआ था, मतलब मैंने जो टीडीएस की एंट्री की थी वो मैंने डिलीट कर दी है, क्योंकि मेरे केस में अब मैं ये मानकर चल रहा हूँ इस केस में कि मेरा कोई टीडीएस वगैरह नहीं है, सिर्फ मुझे टैक्स पे करनी है, मेरी टैक्स की लाइबिलिटी है। अब मैं आ जाता हूँ असेसमेंट ईयर में एक चार दो हजार बीस से लेकर अब इस ईयर में मुझे टैक्स की पेमेंट कैसे करनी है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं वो केस लूं, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आप बैक डेटेड एंट्री कर रहे हैं, तो उस केस में आपकी प्रोविजन एंट्री कभी भी खराब नहीं होगी। आप जो प्रोविजन एंट्री में अमाउंट रिफ्लेक्ट करेंगे वही आपको टैक्स पे करनी पड़ेगी। तो उस केस में आपको कैसे पेमेंट करनी है, आपको सिंपली आना है यहाँ पर पेमेंट वॉचर में और यहाँ पर आपको क्या करना है, आपका जो इनकम टैक्स पेबल का है इसे आपको फोर हंड्रेड रुपीज़ से डेबिट कर देना है और क्रेडिट करना है जो भी आपकी बैंक है। कैश में कर रहे हैं तो कैश कर देंगे, ठीक है। इस तरीके से एंट्री करेंगे जब आप टैक्स की पेमेंट करेंगे असेसमेंट ईयर में। तो यहाँ पर इस तरीके से एंट्री होगी। आप डेट को ध्यान में नहीं रखेंगे, डेट मैंने ऐसे ही एक अप्रैल लेकर रखी है, सिर्फ मैं एंट्री पर आपको फोकस कर रहा हूँ कि आपकी एंट्री ऐसे होगी जब आप पे कर देंगे। अब एक एग्जाम्पल हम ये लेते हैं कि हमें टैक्स की ज़्यादा पेमेंट करनी पड़ रही है, तो उस केस में हम एंट्री कैसे करेंगे, तो वो भी आप देख लीजिए एक बार। अब मैं इस एंट्री को एक्सेप्ट नहीं कर रहा हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, अगर असेसमेंट ईयर में मान कर चलिए आप एक जुलाई को अपनी जो टैक्स है वो असेस कर रहे हैं और आपको पता चलता है कि मुझे एक सौ रुपये ज़्यादा मतलब टैक्स पे करनी है और मैंने जो प्रोविजन एंट्री वो एक सौ रुपये से कम की की है, तो आप कैसे एंट्री करेंगे। तो देखिए जर्नल वॉचर में आपको एक एंट्री करनी है। आप इस केस में दो तरीके से एंट्री कर सकते हैं, मैं दोनों बताऊंगा, अभी मैं पहली एंट्री बता रहा हूँ। आप जर्नल वॉचर में डेबिट करेंगे ये जो लेजर है इससे, ये मैंने क्रिएट किया है असेसमेंट ईयर में, कैसे किया है वो भी आप एक बार देख लीजिए। Difference in income tax payable for financial year उन्नीस बीस, यहाँ पर मैंने डिफाइन कर दिया कि ये जो डिफरेंस है इनकम टैक्स पेबल में ये किस ईयर के लिए डिफरेंस है, उन्नीस बीस के लिए, क्योंकि मैंने बता दिया कि इनकम टैक्स में कोई भी जो टैक्स है वो किसी दूसरे ईयर से एडजस्ट नहीं होती है, इसीलिए यहाँ पर मार्किंग करना जरूरी है। ये कर दिया और इसे मैंने रखा है कैपिटल अकाउंट में, ये आप देख कर चलिए। यहाँ पर मैंने इसे डेबिट किया है सौ रुपए से, क्योंकि मेरे केस में मैं एज्यूम कर रहा हूँ सौ रुपए का डिफरेंस है, और क्रेडिट किया है जो INCOME TAX पेबल का लेजर है इस तरीके से। अब मानकर चलिए मुझे जब पेमेंट करनी है, ये मैं पहला प्रोसेस बता रहा हूँ, पेमेंट करनी है तो पेमेंट वॉचर में आऊँगा और यहाँ पर जो INCOME TAX पेबल का जो लेजर है हमारा पाँच सौ रुपये लूँगा, और जो मैंने जैसे पहले भी बताया आपको कि बैंक लेके मैं इस तरीके से पे कर दूंगा। अब मैं दूसरा केस ले रहा हूँ यहाँ पर कि मैं ये एंट्री नहीं कर रहा हूँ, फॉर एग्जाम्पल ये जो एंट्री मैं ये नहीं कर रहा हूँ, मैं डायरेक्ट जर्नल वॉचर में एक एंट्री कर रहा हूँ। यहाँ पर जर्नल वॉचर में ये जो अब सेकंड प्रोसेस बता रहा हूँ, ये एंट्री करने से पहले आपको एक ऑप्शन को एक्टिवेट करना होगा, allow cash account in journal voucher, इसे एक्सेप्ट करके यस करके उसके बाद कंट्रोल ए से या एंटर एंटर करके इस विंडो को एक्सेप्ट कर लेंगे। अब इसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पर आपको डेबिट करना होगा INCOME TAX पेबल को चार सौ रुपये से, और उसके बाद फिर डेबिट करना होगा वो जो मैंने अभी लेजर क्रिएट किया डिफरेंस वाला सौ रुपये से, क्योंकि सौ रुपये का डिफरेंस है। और उसके बाद यहाँ पर आपका क्रेडिट होगा बैंक या कैश। इस तरीके से भी आप एंट्री कर सकते हैं। इस तरीके से एंट्री कीजिएगा तो एक ही बार में आपकी एंट्री हो जाएगी। अगर जो मैंने पहला प्रोसेस बताया उस तरीके से एंट्री कीजिएगा तो दो बार में एंट्री होगी अलग-अलग वाउचर्स में। तो इस तरीके से आप एंट्री कर सकते हैं। अब फॉर एग्जांपल मान कर चलिए आपने प्रोविजन बनाया था चार सौ रुपए का फाइनेंशियल ईयर में, असेसमेंट ईयर में आपको पता चलता है कि नहीं मुझे तीन सौ रुपए पे करने हैं, मैंने एक सौ रुपए का ज्यादा प्रोविजन कर लिया था, तो कैसे एंट्री करनी है, अब आप वो भी एक बार देख लीजिए। इस सिचुएशन में भी फ्रेंड्स आप दो तरीके से एंट्री कर सकते हैं। पहली एंट्री देखिए, आप पेमेंट वॉचर में करेंगे INCOME TAX पेबल तीन सौ रुपए से और उसके बाद बैंक को करेंगे credit, income tax payable debit, bank credit और तीन सौ रुपए आप डाल देंगे, जैसा कि मैंने केस लिया था अपने एग्जाम्पल में। सेकेंड एंट्री होगी जर्नल वॉचर में, INCOME TAX पेबल होगा हमारा डेबिट एक सौ रुपए से, क्योंकि एक सौ रुपए मैंने ज्यादा प्रोविजन कर दिया था, और क्रेडिट होगा हमारा कैपिटल का लेजर। एक तो ये तरीका हो गया एंट्री करने का। दूसरा तरीका क्या है, दूसरे तरीके में आपकी तीन एंट्रीज होंगी। तीसरी एंट्री कैसे होगी, तो यहाँ पर मैं ये जो एंट्री ऐसे चेंज कर देता हूँ, यहाँ पर क्रेडिट कर देता हूँ मैं जो हमारा डिफरेंस का है। इस तरीके से हम एंट्री कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये एंट्री हो गई। अब हमारी तीसरी एंट्री कैसे होगी, जो हमने डिफरेंस का लेजर बनाया था उसे ही मैंने क्रेडिट किया है। अब मैं यहाँ पर उसे वापस से डेबिट कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स अब तरीका अलग-अलग हो सकता है एंट्री करने का किसी का भी, लेकिन अफेक्ट सेम पड़ने वाला है सब केसेस में।
तो आपको जो बेटर लगे, जो आपको इजी लगे तरीका, आप उस तरीके से एंट्री कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से एंट्री हो गई है आपकी। अब मैं जो केस लूंगा वो ये है कि आपका एडवांस है जो आपने गवर्नमेंट को जमा कर रखा है, यानी एडवांस टैक्स आपने पे कर रखी है INCOME TAX में। इसके अलावा आपका टीडीएस भी डिडक्ट हुआ है और आपको प्रोविजन एंट्री भी पास करनी है। तो ये सारी चीजें आप कैसे करेंगे? फ्रेंड्स, मैंने अभी तक INCOME TAX की एंट्रीज को लेते हुए आपकी कई सिचुएशंस को कवर किया है अपने इस वीडियो में, और आगे भी मैं कई सिचुएशंस को कवर करूंगा। लेकिन मैं यहाँ पर साफ तौर पे एक बात आपको बता दूं कि ये वीडियो बनाने का मकसद मेरा है कि ज़्यादा से ज़्यादा एसएससी जो भी हैं इंडिविजुअल या एचयूएफ, उनकी जो प्रॉब्लम्स हैं INCOME TAX की एंट्रीज को लेते हुए वो सॉर्ट आउट हो सके। लेकिन मैं यहाँ पर ये भी क्लियर कर दूं कि ऐसा नहीं है कि मैं एक ही वीडियो के अंदर सभी की प्रॉब्लम सॉल्व कर पाऊंगा, और वो कोई भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि सभी की अलग-अलग सिचुएशंस होती है। कई लोगों के क्या होते हैं कि एडवांस ज़्यादा चले जाते हैं INCOME TAX में, कई बार क्या होता है कि एडवांस कम गया है, टैक्स लाइबिलिटी ज़्यादा है, कई बार टीडीएस का अमाउंट ज़्यादा चला गया है, कई बार टीडीएस का अमाउंट कम है, टैक्स लाइबिलिटी ज़्यादा है। इस तरीके से अलग-अलग सिचुएशंस होते हैं लोगों के, तो सभी के सॉर्ट आउट कर पाना पॉसिबल नहीं हो पाता है। मेरा मकसद इस वीडियो को बनाने का ये है कि आपकी जो बेसिक कॉन्सेप्ट है एंट्रीज को लेते हुए वो क्लियर हो सके और ज़्यादा से ज़्यादा एसएससी को फायदा पहुंच सके इस वीडियो को देखने के बाद। तो बेसिक कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर है किसी भी एंट्री को लेते हुए, तो उस सिचुएशन में आपको एक दो एंट्री की अगर हिंट मिल गई तो उसके बाद सारी एंट्रीज आप खुद से कर लेंगे, आपको किसी से पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आपका बेसिक कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं होगा तो जितनी भी एंट्री आपको बता दी जाए उसके बाद भी कहीं भी आप फंसेंगे तो आप किसी न किसी को ढूंढेंगे कि एडवाइस दे मुझे इस एंट्री के लिए। तो आप अपना बेसिक कॉन्सेप्ट डेवलप कीजिए। बेसिक कॉन्सेप्ट आपका अगर क्लियर है तो आपको कोई एंट्री किसी से पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और मेरा मकसद इस वीडियो में यही है कि मैं आपका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है एंट्रीज को लेते हुए वो मैं आपको क्लियर करवा सकूं। अगर आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया तो किसी भी प्रकार की सिचुएशन आ जाए आप उसे सॉर्ट आउट कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप में से कई लोग तो ये जानते ही होंगे कि INCOME TAX में एडवांस टैक्स क्या होती है और इसे कब पे करना पड़ता है और कैसे पे करना पड़ता है। लेकिन आप में से कई ऐसे एसएससी होंगे जिन्हें आज तक ये पता ही नहीं होगा कि INCOME TAX में एडवांस टैक्स नाम का भी कुछ चीज होता है और एडवांस टैक्स कब पे की जाती है उन्हें ये भी नहीं पता होगा, एडवांस टैक्स क्यों पे की जाती है उन्हें ये भी नहीं पता होगा और कैसे पे की जाती है उन्हें ये भी नहीं पता होगा। तो अगर मैं यहाँ पर सिर्फ एंट्रीज बता दूं कि एडवांस टैक्स के सिचुएशन में आपको कैसे एंट्री करनी है तो हो सकता है मे बी वो कंफ्यूज हो जाएं जिन्हें ये पता ही नहीं है कि एडवांस टैक्स होती क्या है। जब उन्हें एडवांस टैक्स ही नहीं पता है तो वो एंट्री मेरी समझेंगे कैसे। तो उसीलिए मैं यहाँ पर एक छोटी सी बेसिक हिंट देना चाहता हूँ कि एडवांस टैक्स होती क्या है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं नॉर्मली बात करूं वैसे एसएससी की जो लोग एडवांस टैक्स नहीं देते हैं तो उस केस में वो लोग कैसे टैक्स पे करते हैं।
उस केस में जैसे मान कर चलिए अगर मैं यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर 19-20 की बात करूँ, यानी वित्त वर्ष 19-20 की मैं बात करूँ, तो वैसे एसएससी जिस ईयर में कमाते हैं उसके बाद जब उनकी जो असेसमेंट ईयर आती है, जिसे हम कर निर्धारण वर्ष बोलते हैं, जैसे कि 19-20 के लिए हमारा 20-21 होगा, वहाँ पर जब जाकर वो अपनी जो इनकम है उसे कंप्यूट करते हैं, उसके बाद जब उन्हें पता चलता है कि मुझे इतनी टैक्स पे करनी है, तो जाकर उस ईयर में टैक्स पे करते हैं, यानी फाइनेंशियल ईयर की टैक्स वो असेसमेंट ईयर में पे करते हैं। ठीक, नॉर्मली लोग ऐसा ही करते हैं, लेकिन एडवांस टैक्स ऐसा नहीं है। एडवांस टैक्स का मतलब होता है जिस ईयर में आप कमा रहे हैं, यानी फाइनेंशियल ईयर की बात हो रही है, यानी 19-20 में आप कमा रहे हैं तो 19-20 में ही उस इनकम का, जो इनकम आप 19-20 में जनरेट कर रहे हैं उसका टैक्स आप गवर्नमेंट को जमा कर दीजिए। तो अब आप सोच रहे होंगे कि क्या ये सभी को जमा करना होता है, और जमा करना होता है तो कैसे जमा करना होता है, और इनकम हमें पता कैसे चलेगी, क्योंकि अभी तो ईयर खत्म ही नहीं हुई, तो हम कैसे मतलब पता लगा सकते हैं कि हमारी इनकम क्या है। तो देखिए, अगर आपकी टैक्स लाइबिलिटी दस हजार या उससे ऊपर आती है गवर्नमेंट को पे करने की, INCOME TAX डिपार्टमेंट को टैक्स पे करने की लाइबिलिटी दस हजार या उससे ऊपर आती है किसी भी फाइनेंशियल ईयर में, तो आपको एडवांस टैक्स पे करनी पड़ती है। तो अब आप ये कैसे पता करेंगे कि दस हजार आ रही है कि नहीं? तो देखिए, जो आपकी टोटल टैक्सेबल इनकम है, यहाँ पर मैं जो भी आपकी इनकम है उसके ऊपर जो भी डिडक्शंस है, जो भी एक्सपेंसेस है, इसके अलावा टीडीएस लेस करने के बाद, मतलब टीडीएस को माइनस करने के बाद भी आपकी दस हजार या उससे ऊपर की लाइबिलिटी बन जाती है किसी फाइनेंशियल ईयर में गवर्नमेंट को INCOME TAX पे करने की, तो आप एडवांस टैक्स में आ जाते हैं। सपोज कीजिए कि आपको किसी फाइनेंशियल ईयर में इसके बारे में पता ही नहीं था और आपने एडवांस टैक्स नहीं पे की, तो उसके ऊपर इंटरेस्ट लगती है। दो तीन सेक्शंस हैं जिसमें आपको उसके ऊपर इंटरेस्ट लगती है जितनी आप टैक्स नहीं पे करते हैं। वो जब आप अपनी रिटर्न फाइल करेंगे वहां पर वो ऑटोमेटिक कंप्यूट हो जाएगी जब आप उसकी रिटर्न वगैरह फाइल करेंगे, क्योंकि वहां पर वो ऑटोमेटिक उस टैक्स अमाउंट को, जो भी आपकी टैक्स अमाउंट बनती है वो वहां पर जो उसका सॉफ्टवेयर है, जो यूटिलिटी है, जावा यूटिलिटी, एक्सेल यूटिलिटी, वो कैच कर लेगा और आपकी इंटरेस्ट बना देगा कि आपकी इतनी इंटरेस्ट बनती है, आपने एडवांस टैक्स नहीं जमा की थी। तो उस केस में अगर मानकर चलिए किसी फाइनेंशियल ईयर में आपको नहीं पता है और आपने नहीं की, तो असेसमेंट ईयर में आपको इंटरेस्ट लग जाती है। उसके बाद क्योंकि अब वो जो असेसमेंट ईयर है जिस ईयर में आपको इंटरेस्ट लगी, अब आपको पता चल गया है कि एडवांस टैक्स मेरी बन चुकी है मेरे प्रीवियस ईयर में। अब इसके बाद क्या है, जिस ईयर में आपकी असेसमेंट ईयर है, अब वो, वो भी तो आपकी फाइनेंशियल ईयर होगी और उसके बाद उसकी भी तो कोई असेसमेंट ईयर होगी। अब उस ईयर में आपको अपने से कंप्यूट करना पड़ेगा कि मेरी कितनी इनकम है, उसके ऊपर कितना टैक्स बनता है, वो आपको गवर्नमेंट को टैक्स पे करना पड़ेगा। अगर आप पे नहीं करेंगे तो अब INCOME TAX डिपार्टमेंट को भी पता चल चुका है, क्योंकि प्रीवियसली आपकी एडवांस टैक्स में आप आ चुके हैं, तो हो सकता है आपको नोटिस आ जाए कि आपको इतनी टैक्स जमा करनी है। बात को मेरी समझिएगा, मैं फिर से रिमाइंड कर रहा हूँ, कि किसी भी फाइनेंशियल ईयर में आपको पता चल जाता है कि आपको दस हज़ार या उससे ज़्यादा टैक्स पे करनी है, टीडीएस वगैरह अमाउंट लेस करने के बाद, डिडक्शंस और उसके अलावा जो भी एक्सपेंसेस है सबको लेस करने के बाद, तो आपको एडवांस टैक्स जमा करनी होती है INCOME TAX डिपार्टमेंट को। लेकिन मान कर चलिए आपको नहीं पता था, आपको उसके बारे में जानकारी नहीं थी, तो उस सिचुएशन में आप अगर किसी फाइनेंशियल ईयर में एडवांस टैक्स पे करना भूल जाते हैं या नहीं पे कर पाते हैं किसी भी कारण से, तो असेसमेंट ईयर में तो आपको पता चल ही जाएगा, आपका सीए लॉयर आपको बता ही देगा कि इतनी टैक्स बनी और आप एडवांस टैक्स में आ चुके हैं। तो अब जिस ईयर में आपको ये पता चल चुका है वो भी आपकी फाइनेंशियल ईयर है किसी असेसमेंट ईयर के लिए, तो उस ईयर में अब जब आप इनकम जनरेट करेंगे तो अब आपको टैक्स पे करनी पड़ेगी एडवांस में, और अगर आप नहीं करेंगे तो अब आपका INCOME TAX डिपार्टमेंट को भी पता चल चुका है, क्योंकि आपकी प्रीवियस ईयर की रिटर्न फाइल हुई है तो उसे भी पता चल चुका है कि आप प्रीवियस ईयर में एडवांस टैक्स में थे, तो आपको नोटिस आ सकती है। तो आप समझ गए कि सबसे पहली बात दस हजार की लिमिट क्रॉस हो जाए तो आपको एडवांस टैक्स देनी है। अब अगर मानकर चलिए आपको पता है ये बात कि एडवांस टैक्स देनी होती है, तो आप देंगे कैसे, कब कब देनी होती है वो अब मैं बता देता हूँ। आप इसे ऑनलाइन भी दे सकते हैं, ऑफलाइन भी दे सकते हैं। ऑनलाइन देना है तो INCOME TAX की वेबसाइट पर जाकर या एनएसडीएल की वेबसाइट पर जाकर चालान क्रिएट करके आप एडवांस टैक्स जमा कर सकते हैं। एक, अब चलिए एडवांस टैक्स आपने जमा कर दी, लेकिन आप करेंगे कब कब ये सुन लीजिए। अगर आप I T R four file करते हैं यानी प्रिजम्पटिव बेसिस पर अपनी इनकम को दिखाते हैं, I T R four file करते हैं, तो उस केस में आपकी एक ही इंस्टॉलमेंट बनती है। उस केस में आपको जो भी फाइनेंशियल ईयर है उस फाइनेंशियल ईयर में मार्च में 15 मार्च तक आपको अपनी एडवांस टैक्स जमा करनी होती है हंड्रेड परसेंट। हंड्रेड परसेंट का मतलब जो भी आप एस्टिमेटेड अर्निंग अपनी माइंड से सोच सकते हैं कि मैंने इतना कमाया होगा, इतना मेरा अर्निंग हो गया है सारे डिडक्शंस को लेस करने के बाद, तो आप उसके बेसिस पर अनुमानित आय की गणना करने के बाद आप उसके ऊपर टैक्स जमा कर देंगे 15 मार्च तक, अगर आप I T R four file करते हैं तो। लेकिन अगर आप I T R three file करते हैं उस केस में आपका चार इंस्टॉलमेंट है। एक है आपका 15 जून, दूसरा है आपका 15 सितंबर, तीसरा है आपका 15 दिसंबर, चौथा है 15 मार्च। पहले में आपको क्या करना है, जो पहला इंस्टॉलमेंट है वो 15%, दूसरी इंस्टॉलमेंट 45%, तीसरी इंस्टॉलमेंट 75% और जो लास्ट इंस्टॉलमेंट है वो 100% होगी। तो अगर आप बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करते हैं और आप जाहिर सी बात है अगर I T R three file करते हैं तो बुक्स ऑफ अकाउंट तो मेंटेन करते ही होंगे, तो उस केस में आपको अगर मानकर चलिए जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट की डेट है 15 जून, उससे पहले आपको अंदाज तो लग ही जाता होगा कि मैंने इतना प्रॉफिट अर्न कर लिया है। उसके बाद आपको उसी के हिसाब से कैलकुलेट करना है अंदाजी कि मैं पूरे ईयर में कितना अर्निंग करूंगा।
अंदाज आपने कर लिया, इतना अर्निंग करूंगा, इतनी डिडक्शंस लूंगा, इतना एक्सपेंस होगा, उसी के बेसिस पर आप एक अंदाजी टैक्स जमा कर देंगे, जो कि आप मानकर चलिए आपने अंदाज लगाया कि टोटल आपको पचास हजार रुपए टैक्स पे करनी पड़ेगी। फॉर एग्जांपल सारी आपने इनकम कैलकुलेट की फर्स्ट इंस्टॉलमेंट के टाइम पर कि मेरी इतनी इनकम होगी, इतनी डिडक्शंस होगी, सारी चीजें लेस करने के बाद मुझे पचास हजार टैक्स पे करना पड़ेगा। तो जो टैक्स का अमाउंट है उसका फिफ्टीन परसेंट आपको फर्स्ट इंस्टॉलमेंट में पे कर देना है, ठीक है। अब जो नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट है उसमें आपका, क्योंकि आपने पंद्रह परसेंट पे कर दिया है तो वहां पर पैंतालीस परसेंट है, तो वहां पर अब आपको पैंतालीस परसेंट पे नहीं करना है, वहां पर तीस परसेंट पे करना है। तीस परसेंट इसलिए क्योंकि पैंतालीस में से पंद्रह परसेंट माइनस कीजिए तो तीस परसेंट बचेगा, क्योंकि आपने फर्स्ट इंस्टॉलमेंट पे कर दी है। अगर आपने फर्स्ट इंस्टॉलमेंट पे नहीं की होती तो आपको डायरेक्ट जाके पैंतालीस परसेंट वहां पे करना पड़ता सेकंड इंस्टॉलमेंट में। और उसके बाद जब आप पूरी अपनी पे कर देते और फिर जब असेसमेंट ईयर में आप अपनी रिटर्न फाइल करते तो वहां पर क्योंकि आप आ, मतलब फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आपने पे नहीं की थी तो उतने पीरियड का आपको इंटरेस्ट लग जाता, ठीक है। तो इस तरीके से आपको टैक्स पे करनी पड़ती है एडवांस टैक्स में। और यहाँ पर एक एस्टिमेटेड अर्निंग के ऊपर आपको टैक्स जमा करनी पड़ती है। ये आपको अनुमान अपने पी एंड एल को देखकर लगाना पड़ेगा, इसे आपको कोई और नहीं बताएगा, आपको खुद से इसे अनुमानित करना पड़ेगा। और यहाँ पर जो कैपिटल गेन्स वगैरह है उसके ऊपर बहुत सारी चीज़ों में डिडक्शंस मिली हुई है कि आप इस टाइम तक अगर आपको नहीं पता चलता है, क्योंकि कई बार ऐसा भी होता है कि आपको मार्च में जाकर आपकी कोई प्रॉपर्टी सेल हुई या कोई कैपिटल गेन जनरेट हुई मार्च मंथ में, आपको शुरू में तो पता ही नहीं था फर्स्ट इंस्टॉलमेंट, सेकेंड इंस्टॉलमेंट या थर्ड इंस्टॉलमेंट के टाइम, तो आप उसके ऊपर कैसे मतलब टैक्स जमा करते, तो वहां पर अलग-अलग सेक्शंस में कुछ छूट है, तो वो आपको पूरी डिटेल में देखना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर मैंने जो बेसिक कॉन्सेप्ट है कि एडवांस टैक्स एक तो दस हजार से ऊपर की जब लाइबिलिटी बनती है तब जमा करनी होती है, I T R four के केस में एक इंस्टॉलमेंट होती है जो कि पंद्रह मार्च होती है, I T R three के केस में तीन इंस्टॉलमेंट होती है जो कि मैंने बता दी। और टैक्स आप ऑनलाइन ऑफलाइन कैसे भी जमा कर सकते हैं, नहीं जमा करेंगे तो इंटरेस्ट लगेगी और दो तीन सेक्शंस में इंटरेस्ट लगती है। और ये इंटरेस्ट कब लगेगी, जब आप रिटर्न फाइल करेंगे, वहां पर जो उसकी यूटिलिटी है टैक्स कैलकुलेट करेगी, और वहां पर अगर आपने जो चालान की डिटेल्स है वहां पर नहीं फिल की या फिल की अलग अलग डेट्स की फिल की, जो उसका ड्यू डेट था उसके बाद की फिल की, तो उसके हिसाब से जो यूटिलिटी वो ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर लेगी कि आपकी इतनी टैक्स बन, सॉरी इंटरेस्ट बनती है। और वो जब आप वहां पर टैक्स पे करने जाएंगे तो वहां पर इंटरेस्ट के साथ ही आप टैक्स पे करेंगे, मतलब आईटीआर फाइल करते वक्त। तो अब आपको ये क्लियर हो गया होगा कि एडवांस टैक्स होती क्या है। अब मैं आपको एंट्री बताऊंगा तो अब आपको इजीली समझ में आएगा कि कैसे एंट्रीज हो रही हैं। लेकिन यहाँ पर यह ध्यान रखिएगा, जो आप अनुमानित आय अपनी गणना करेंगे, जिसे आप कैलकुलेट करेंगे, तो हर बार जब आप टैक्स जमा करने जाएंगे, जो भी इंस्टॉलमेंट की डेट है तो हर बार आपको उसे कैलकुलेट करना होगा, क्योंकि 15 जून तक आपको तो सिर्फ एक अंदाज आपने लगाया कि इतना मैं अर्न करूंगा। 15 सितंबर को आपको ज़्यादा क्लियरिटी मिलेगी क्योंकि आपके पास टाइम आपका और निकल चुका है और आपने और इनकम जनरेट कर लिया, तो उस बेसिस पर आप सोच पाएंगे। 15 दिसंबर को और ज़्यादा क्लियरिटी मिलेगी, अब मैं और इतना कमा सकता हूं कि कम कमा सकता हूं, वो आपको सब पता चलते जाएगा। यानी हर इंस्टॉलमेंट के टाइम पर आपको फिर से कैलकुलेट करना है कि अब मेरी इतनी इनकम है तो आगे जाके कितनी होगी। अगर कम होगी तो कम भी टैक्स पे कर सकते हैं, अगर ज़्यादा होगी तो ज़्यादा टैक्स पे करनी पड़ेगी, मतलब सेकंड इंस्टॉलमेंट में, थर्ड इंस्टॉलमेंट में। तो ये सारी चीज़ें आपको खुद से कैलकुलेट करनी पड़ेगी, कोई आपको बताएगा नहीं। अगर आपको ज़्यादा दिक्कत हो रही है तो यूट्यूब वगैरह पे इसके बहुत ज़्यादा डिटेल्स में वीडियो हैं कई सारे सीएस के, उसे एक बार देख लें कि एडवांस टैक्स की कैलकुलेशन कैसे होती है, कैसे हम उस पर अनुमानित अ, मतलब टैक्स जमा कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप देख लें तो आपको क्लियरिटी ज़्यादा मिलेगी। यहाँ पर मेरा अ, मतलब मकसद इस वीडियो में ये नहीं है, ये तो मैंने सिर्फ उन लोगों के लिए बता दिया जिन लोगों को एडवांस टैक्स के बारे में पता ही नहीं है। अब फ्रेंड्स मैं आपको टैली में एडवांस टैक्स की एंट्री कैसे करते हैं किसी भी फाइनेंशियल ईयर में ये बताने जा रहा हूँ। लेकिन यहाँ पर जो मेरा एग्जाम्पल होगा उन लोगों को लेते हुए होगा जो लोग I T R four file करते हैं और जिनके केस में एक ही इंस्टॉलमेंट में एडवांस टैक्स जाती है हंड्रेड परसेंट, जो कि होती है पंद्रह मार्च, ठीक है। लेकिन अगर आप I T R three file करते हैं तो जैसा कि आपके केस में चार बार इंस्टॉलमेंट होती है एडवांस टैक्स पे करने की, तो जो एंट्री मैं अभी यहाँ पर दिखाऊंगा वैसी ही सेम एंट्री आपको भी करनी है। अगर आप चार इंस्टॉलमेंट में पेमेंट कर रहे हैं तो उस केस में भी सेम एंट्री करनी है, अमाउंट अलग हो जाएगा, डेट अलग हो जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर आप मानकर चलिए I T R three file कर रहे हैं लेकिन आपने एडवांस टैक्स पे ही नहीं की है उस फाइनेंशियल ईयर में, तो आपको एंट्री करनी ही नहीं है। आप जब असेसमेंट ईयर में जाएंगे वहां पर जब आप अपनी जो टैक्स है वो कैलकुलेट करेंगे, वहां पर जो इंटरेस्ट वगैरह आपको देना पड़ेगा वो दे देंगे और उस टाइम पर आपकी एंट्री हो जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर आप मानकर चलिए I T R three file कर रहे हैं और आप चार बार पेमेंट एक्चुअली कर रहे हैं, तो जिस डेट को आप पेमेंट करेंगे उसी डेट को ये एंट्री पास करेंगे एडवांस टैक्स की, जो अब मैं आपको स्क्रीन पर दिखाने जा रहा हूं। यहाँ पर मैं एज्यूम करके चल रहा हूं उन लोगों को जो लोग I T R four file करते हैं और जिनके केस में एक इंस्टॉलमेंट में एडवांस टैक्स जाती है हंड्रेड परसेंट। तो देखिए सबसे पहले आप लोग ये जान लीजिए कि इस केस में लेजर कैसे बनता है एडवांस टैक्स का, जो आपका लेजर होगा फाइनेंशियल ईयर में आप कैसे क्रिएट करेंगे उसे। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं advance income tax for the financial year उन्नीस बीस। इसी तरीके से जो भी आपकी फाइनेंशियल ईयर हो उसे आप यहाँ पर मार्किंग कर देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसके बाद इसे करंट एसेट में रखेंगे। अब बात ये तो हो गई फ्रेंड्स, अब हम आ जाते हैं यहाँ पर। सपोज कीजिए कि मैं अब एंट्री करने जा रहा हूँ पेमेंट की उन्नीस बीस में। तो इस केस में देखिए फ्रेंड्स, मेरी ये एजुकेशनल टैली है, तो यहाँ पर अगर मैं पंद्रह मार्च को पेमेंट कर भी रहा हूँ एक्चुअली, तो उस केस में मैं यहाँ पर पंद्रह मार्च को एंट्री नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि एजुकेशनल टैली में हम डेट चेंज नहीं कर सकते हैं। इसमें हम एक, दो या इकतीस तारीख ही ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एज्यूम करके चलता हूँ कि मैं जो ये पेमेंट कर रहा हूँ एडवांस टैक्स की, ये मैं दो मार्च को कर रहा हूँ, दो मार्च दो हज़ार बीस में कर रहा हूँ, ठीक है।
और ये मैं पेमेंट वाउचर में कर रहा हूँ एंट्री। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एडवांस टैक्स को डेबिट करेंगे और फॉर एग्जांपल मेरे केस में मानकर चलिए मैंने सौ रुपये पे किए हैं, ठीक है, और क्रेडिट करूंगा मैं बैंक को, अगर बैंक से पेमेंट की होगी तो। अब यहाँ पर देखिए जो आप एडवांस टैक्स पे कर रहे हैं तो जरूरी नहीं है कि आपने full and final tax pay कर दी है उसी फाइनेंशियल ईयर में। हो सकता है आपने एडवांस टैक्स ज्यादा पे कर दी हो, हो सकता है इक्वली पे की हो, हो सकता है कम पे की हो। तो ये आपको पता कब चलेगा, जब आप अपनी जो सेल्फ असेसमेंट करेंगे, यानी जब टैक्स कैलकुलेट करेंगे असेसमेंट ईयर में, तब आपको एक्चुअली पता चलेगा कि आपने एडवांस टैक्स ज़्यादा पे की थी, नहीं की थी या कम पे की थी। जो भी बात होगी आपको वहां पर पता चलेगी। ज़्यादा पे की होगी तो आपको रिफंड आएगा, रिफंड में आपको विथ इंटरेस्ट रिफंड आएगा, और अगर कम पे की होगी तो आपको उस केस में इंटरेस्ट के साथ जो भी टैक्स का अमाउंट रेस्ट होगा वो पे करना पड़ेगा, ठीक है, आईटीआर फाइल करते टाइम। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर अब मैं बैलेंस शीट में हूँ और यहाँ पर जो टीडीएस रिफंडेबल है ये भी आपकी एंट्री सेम रहेगी जो अभी तक मैंने आपको बताया है प्रीवियसली कि कैसे आपको एंट्री करनी है टीडीएस की, तो वो एंट्री सेम ही रहने वाली है इस केस में भी। और यहाँ पर जो मैं केस लेके चल रहा हूँ, जैसा कि मैंने आपको बता दिया है कि यहाँ पर मैंने एडवांस टैक्स भी पे की है, मेरा टीडीएस भी मतलब काटा है किसी मेरी पार्टी ने, और इसके अलावा अब मैं यहाँ पर प्रोविजन एंट्री भी दिखा रहा हूँ। प्रोविजन एंट्री ऐसे मैंने कर रखी है, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार दिखा दूंगा, वो भी सेम होने वाली है। तो देखिए फ्रेंड्स, प्रोविजन एंट्री क्यों नहीं है? आप तो ये सोच रहे होंगे कि जब मेरा टीडीएस भी पहले ही से कट चुका है और एडवांस टैक्स भी मैंने जमा कर दिया तो फिर मैं प्रोविजन एंट्री क्यों करूंगा। तो देखिए फ्रेंड्स, एडवांस टैक्स तो आप एक एस्टिमेटेड अर्निंग को माइंड में कैलकुलेट करके उसके ऊपर एडवांस टैक्स पे करते हैं, और जो कि आप पे करते हैं, अगर मैं बात करूं कि आपने टाइम टू टाइम पे किया तो 15 मार्च तक आप फाइनली पे कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद भी आपका 16 से 17 दिन बचता है उस फाइनेंशियल ईयर का, तो 31 मार्च को आपको एक्चुअली पता चल जाता है लगभग कि आपकी अर्निंग कितनी हुई है। तो उस केस में आपको प्रोविजन एंट्री पास करनी पड़ती है पूरे साल की। और प्रोविजन एंट्री इसलिए पास करनी पड़ती है क्योंकि आप लाइबिलिटी साइड ये दिखाना चाहते हैं, बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड आप एक्चुअली ये दिखाना चाहते हैं कि आपकी कितनी लाइबिलिटी बनती है INCOME TAX डिपार्टमेंट को INCOME TAX पे करने की। और ये जो आपने एडवांस टैक्स पे कर दी है या जो आपका टीडीएस कट चुका है, ये आपका एसेट साइड होता है कि आप एक्चुअली दे कितना चुके हैं। तो फ्रेंड्स दोनों में अंतर है, एक तरफ आप लाइबिलिटी दिखा रहे हैं कि आपको पे कितनी करनी है, दूसरी तरफ आप दिखा रहे हैं कि आप पे कितना कर चुके हैं, और यही दोनों जो आपका बैलेंस शीट में रिफ्लेक्ट होते रहेगा फाइनेंशियल ईयर में। अब जब आप असेसमेंट ईयर में जाएंगे, वहां पर अगर आपने कम टैक्स पे की है तो आप और टैक्स पे करेंगे, और अगर आपने मानकर चलिए ज्यादा टैक्स पे कर दिया तो आपको रिफंड आएगा। तो ये जो भी एडजस्टमेंट एंट्री होगी ये हमारी असेसमेंट ईयर में होगी। तो इस केस में जब आप फाइनेंशियल ईयर में कोई एंट्री करेंगे तो वहां एडवांस टैक्स की एंट्री ऐसे ही करेंगे जो अभी मैंने दिखाई। अगर आप I T R three file करते हैं तो चार एंट्री भी ऐसे ही होगी जैसे अभी मैंने आपको दिखाई है, ठीक है। टीडीएस रिफंड की तो मैंने एंट्री बताई दी है, और प्रोविजन मानकर चलिए इस केस में भी मैं 400 मानकर चल रहा हूँ।
मैं अपने एग्जांपल में 400 लेकर चल रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये जो प्रोविजन की एंट्री INCOME TAX पे करने की, ये भी मेरी एज it रहेगी, ठीक है। अब हम आ जाते हैं अपने असेसमेंट ईयर में। अब असेसमेंट ईयर में मैं आपको सिचुएशन बताऊंगा कि वहां पर मैं कैसे करूंगा एडजस्टमेंट की एंट्री, अब वो आप देखिएगा ध्यान से। फ्रेंड्स, अब हम आ चुके हैं असेसमेंट ईयर में और यहाँ पर बैलेंस शीट में एक बार आपको फिर से दिखा रहा हूँ एंट्री करने से पहले, ताकि आपकी क्लियरिटी ज़्यादा अच्छी रहे। तो देखिए यहाँ पर प्रोविजन की एंट्री जो मैंने प्रीवियस ईयर में की थी वो 400 की की थी INCOME TAX पे करने की। और उसके बाद जो हमारे एसेट साइड है, एडवांस टैक्स जो हमने पे की है वो हंड्रेड रुपीज़ की है, टीडीएस हमारा पाँच सौ रुपये कटा है, यानी टोटल हम छः सौ रुपये जमा कर चुके हैं INCOME TAX डिपार्टमेंट को। लेकिन यहाँ पर सबसे पहला केस मैं ये लेकर चल रहा हूँ कि जब मैंने सेल्फ असेस किया अपनी आ, मतलब इनकम को, तो वहां पर मुझे पता चला कि मुझे छः सौ रुपये पे करना है INCOME TAX डिपार्टमेंट को। सॉरी, यहाँ पर मैं 700 लेकर चल रहा हूँ क्योंकि 600 की तो मैंने पेमेंट कर ही दी है। मैं यहाँ पर एक एग्जांपल लेता हूँ, पहला एग्जांपल लेता हूँ कि मुझे सात सौ रुपये पे करनी है, यानी मुझे ज़्यादा टैक्स पे करनी है, जितना मैं पे कर चुका हूँ उससे ज़्यादा मुझे टैक्स पे करनी है। तो उस केस में मुझे कैसे एंट्री करनी है, सबसे पहले आप ये देख लीजिए। यहाँ पर पहली सिचुएशन आप फिर से समझ लीजिए कि मुझे ज़्यादा टैक्स पे करनी है, जो प्रोविज़न की उससे भी ज़्यादा टैक्स पे करनी है, जो मैं पे कर चुका हूँ एडवांस टैक्स या जो मेरा टीडीएस कट चुका है उससे ज़्यादा मुझे टैक्स पे करनी है। तो इस सिचुएशन में सबसे पहली एंट्री जो मेरी होगी वो मेरी जर्नल वॉचर में होगी। वो जिस भी डेट को मैं ये जो कैलकुलेशन है करूंगा असेसमेंट ईयर में उसी डेट को करूंगा, मतलब जब मैं टैक्स वगैरह पे करने के लिए सोचूंगा। यहाँ पर जो मेरी एंट्री होगी वो ये होगी। सबसे पहली एंट्री जो मैं जर्नल वॉचर में करूंगा वो मैं एंट्री करूंगा अपनी लाइबिलिटी को रेज करने की, क्योंकि मैंने प्रोविजन की थी चार सौ रुपये से, एक्चुअली मुझे पे करना है सात सौ रुपये INCOME TAX डिपार्टमेंट को। तो जर्नल वॉचर में सबसे पहली जो मेरी एंट्री हो रही है वो हो रही है कि अपनी लाइबिलिटी को कैसे मैं इंक्रीज करूं। तो उसके लिए जैसे कि मैंने आपको पहले भी ये लेजर दिखाया था difference in income tax payable का, ये आपको याद होगा, अंडर मैंने कैपिटल अकाउंट रखा था। ये आपका डेबिट होगा जितना अमाउंट आपको पे करना है और ज़्यादा। उसके बाद क्रेडिट हमारा जो INCOME TAX पेबल का जो प्रोविजन एंट्री है वो वाला जो लेजर है वो हमारा क्रेडिट होगा। तो यहाँ पर टोटल आप देख सकते हैं INCOME TAX पेबल के नीचे 700 अब हो चुका है, आप देख सकते हैं 700 सीआर लिख कर आ चुका है करंट बैलेंस। तो ये एंट्री हम सबसे पहले करेंगे। ये हो गया कि मैंने अपनी लाइबिलिटी रेस कर दी कि मुझे एक्चुअल में इतना टैक्स पे करना है। अब इसके बाद मैं एडजस्टमेंट एंट्री करूंगा कि मैं पे कितना कर चुका हूं। तो यहां पर अब मैं क्या करूंगा, जो हमारा INCOME TAX का है ये जो लेजर, यहाँ पर मैं इसे डेबिट करूंगा 600 से, क्योंकि मैं 600 रुपीज़ पे कर चुका हूं। और पे मैंने कैसे किया वो आप देख लीजिए, टीडीएस से मैंने किया था 500 रुपीज़ और यहाँ पर जो एडवांस टैक्स मैंने दी थी ये मैंने सौ रुपये दी थी। ये सारे मेरे क्रेडिट होंगे, वो मेरा डेबिट हो जाएगा। और आप देख सकते हैं यहाँ पर इनकम टैक्स पेबल के नीचे करंट बैलेंस अब एक सौ रुपये आपको रिफ्लेक्ट हो रहा है, यानी अभी भी मुझे एक सौ रुपये गवर्नमेंट को टैक्स देनी बाकी है। तो मैं पेमेंट वाउचर में आ जाऊंगा। उसके बाद यहाँ पर वो जो मेरा इनकम टैक्स पेबल का लेजर है वो मैं लूँगा, सौ रुपये लूँगा यहाँ पर और बैंक से मैं इसे पे कर दूंगा। इस तरीके से हम एंट्री कंप्लीट कर सकते हैं अगर हमारी जो लाइबिलिटी है वो ज़्यादा निकलती है, जो भी हमने जो टैक्स वगैरह पे कर दिया उसके बाद भी। तो फ्रेंड्स आप ये सिचुएशन समझ गए। अब मैं सारी एंट्रीज डिलीट कर रहा हूँ। अब मैं आपको दूसरी सिचुएशन यहीं पर समझा रहा हूँ, क्योंकि जो प्रीवियस ईयर है वहां पर तो एंट्री सेम होने वाली है, यहाँ पर आपकी सिचुएशन कम ज़्यादा हो सकती है। तो अब मैं दूसरी एंट्री ले रहा हूँ कि आपको टैक्स कम पे करनी है, आपको रिफंड आएगा अमाउंट जो आपने एडवांस टैक्स पे कर दिया आपको वहां से रिफंड आएगा। तो उस सिचुएशन में कैसे एंट्री करनी है अब आप वो देखिए। फ्रेंड्स अभी मैंने आपको एक एंट्री बताई थी जिसमें मैंने आपको बोला था कि अगर आपकी जो टैक्स की लाइबिलिटी है वो ज़्यादा निकलती है और आपने प्रोविज़न कम से पास किया था तो उस सिचुएशन में आप एंट्री कैसे करेंगे। तो पहली एंट्री मैंने आपको दिखाई थी, ये करनी है कि आपको अपनी लाइबिलिटी को इंक्रीज करना है। सेकेंड एंट्री मैंने आपको दिखाई थी कि आपको यहाँ पर जो आपने पे कर दिया है, चाहे वो एडवांस टैक्स हो या टीडीएस रिफंडेबल है, उसको एडजस्ट करना है। और थर्ड एंट्री मैंने यहाँ पर आपको दिखाई थी कि आप जब पेमेंट करेंगे तो देखिए फ्रेंड्स इस केस में जब आप पेमेंट करेंगे तो यहाँ पर क्योंकि आपके ऊपर एडवांस टैक्स की लाइबिलिटी थी प्रीवियस ईयर में और आपने एडवांस टैक्स कम पे किया था, यानी आपने जो भी टैक्स पे किया था, चाहे वो आपका टीडीएस कटा था या एडवांस टैक्स पे किया था, सबको अगर मिला दिया जाए तो आपने टैक्स कम पे किया था, इसी कारण आपको सौ रुपये पे करना पड़ रहा है असेसमेंट ईयर में। तो यहाँ पर अब आपके ऊपर इंटरेस्ट भी लगेगी, जो आपने लेट की है पेमेंट करने में तो उसकी इंटरेस्ट लगेगी। जैसा मैंने बोला था कि अगर आप एडवांस टैक्स कम पे करते हैं तो आपको इंटरेस्ट लगती है और ज़्यादा पे कर देते हैं तो जब आपको रिफंड आता है तो इंटरेस्ट आती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इंटरेस्ट का एक लेजर क्रिएट करना होगा। ये मैं भूल गया था उस टाइम पर, मैंने नॉर्मल एंट्री बता दी थी कि अगर आप टैक्स पे करते हैं, अगर आपके ऊपर एडवांस टैक्स की लाइबिलिटी नहीं है किसी भी प्रीवियस ईयर में, तो उस सिचुएशन में आप नॉर्मल पेमेंट अगर कर रहे हैं सिर्फ टैक्स की, तब आप ये इंटरेस्ट वगैरह नहीं लेंगे। लेकिन एडवांस टैक्स का जब केस होगा तो आपको इंटरेस्ट भी पे करनी होती है, इसलिए आपको इसे लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैंने नाम लिखा है interest due to short payment of advance tax financial year उन्नीस बीस, वो अभी आपको पूरा दिख नहीं रहा है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस के अंदर मैंने रखा है, ठीक है। जब इनकम होती है हमें इंटरेस्ट के थ्रू तो उसे हम इनडायरेक्ट इनकम में रखते हैं, जब हम आ, किसी को इंटरेस्ट देते हैं तो उसे हम एक्सपेंस में रखते हैं। और ये जो आपकी इनकम या एक्सपेंस है, जिस ईयर में आप पे कर रहे हैं या जिस ईयर में आपको रिसीव हो रही है, यानी असेसमेंट ईयर में हमारे केस में, तो उसी ईयर की ये एक्सपेंस या इनकम मानी जाएगी। इसे आप प्रीवियस ईयर में डिफाइन नहीं कर सकते हैं। जिस ईयर में आप एक्चुअली पे कर रहे हैं या जिस ईयर में आपको एक्चुअली रिसीव हो रही है इंटरेस्ट, उसी ईयर की वो या तो इनकम होगी या एक्सपेंस होगी। तो जैसे अगर मेरा केस है कि असेसमेंट ईयर बीस इक्कीस में मैंने ये पे किया है, तो जब मैं इसकी टैक्स की मतलब कैलकुलेशन करूंगा इक्कीस बाईस में, तो वहां पर मेरे लिए ये एक्सपेंस होगा जो मैंने इंटरेस्ट की पेमेंट की है, ठीक है। अब मैं सेकेंड सिचुएशन ये मानकर चल रहा हूँ कि जो मैंने प्रोविजन एंट्री की थी वो मैंने परफेक्ट की थी, यानी मैंने जो चार सौ रुपये दिखाए थे लाइबिलिटी उतनी ही मुझे गवर्नमेंट को देनी है, और मैंने टोटल दे दिया है छः सौ रुपये एडवांस टैक्स और टीडीएस को मिलाकर। तो अब मुझे यहाँ पर उसके लिए एंट्री करनी होगी, जो डिफरेंस अमाउंट हमारा बचेगा एसेट साइड उसके लिए एंट्री करनी होगी। यहाँ पर हमें एंट्री क्या करनी होगी, जो हमारा INCOME TAX का है, INCOME TAX पेबल का लेजर, उसे हमें यहाँ पर लेना होगा फोर हंड्रेड हंड्रेड से। ये हमारा इस तरीके से हो गया, यानी यहाँ पर मैं एक्चुअल पे नहीं कर रहा हूँ, असेसमेंट ईयर में गवर्नमेंट को मैं पे नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं एडजस्टमेंट कर रहा हूँ ताकि जो हमारा रेस्ट अमाउंट बचे, जो हमें गवर्नमेंट से रिफंड क्लेम करना है, उसे मैं रिफ्लेक्ट कर सकूँ बैलेंस शीट में, ठीक है। अब मैं क्रेडिट कर रहा हूँ यहाँ पर जो INCOME TAX का हमारा, सॉरी जो एडवांस टैक्स मैंने पे किया है उसका लेजर यहाँ पर थ्री हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर क्रेडिट करूंगा मैं टीडीएस का जो लेजर है उसे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, सॉरी मैंने गलत कर दिया, यहाँ पर मुझे सौ रुपये करना था क्योंकि एडवांस टैक्स तो, एडवांस टैक्स तो मैंने सौ रुपये पे की थी और टीडीएस मेरा आपको पाँच सौ रुपये डिडक्ट हुआ था, तो तीन सौ मैंने टीडीएस से ले लिए, ठीक है। अब इसके बाद आप बैलेंस शीट अगर देखेंगे तो यहाँ पर आपको रिफ्लेक्ट होगा कि टीडीएस मुझे दो सौ रुपये गवर्नमेंट से और लेने बाकी हैं। तो इस केस में जब भी मुझे टीडीएस का रिफंड आ जाएगा, जब भी आए, आ, मैं उसके उस डेट को टीडीएस का एंट्री पास कर लूँगा रिसीट वाउचर में। यहाँ पर मैं करूँगा टीडीएस को क्रेडिट दो सौ रुपये से, ठीक है। विथ यहाँ पर मुझे इंटरेस्ट भी मिलने वाली है तो क्रेडिट करूँगा इंटरेस्ट को, जो भी इंटरेस्ट मिलेगी, इंटरेस्ट ऑन टीडीएस रिफंड मानकर चलिए दस रुपये मिलती है फॉर एग्जाम्पल, और बैंक में ही आएगी, तो इस तरीके से एंट्री हो जाएगी। फ्रेंड्स यहाँ पर मैं एक बात और क्लियर कर देना चाह रहा हूँ आपको, जैसे कि मैंने अभी तक जो भी एंट्रीज दिखाई उसमें मैंने दिखाया कि आपको टीडीएस का अमाउंट रिफंड आ रहा है, ठीक है। तो अगर मानकर चलिए आपके केस में कोई भी टीडीएस का अमाउंट है ही नहीं प्रीवियस ईयर में, आपने सिर्फ एडवांस टैक्स पे की है और एडवांस टैक्स का रिफंड आ रहा है, तो आपको सेम एंट्री वैसे ही करनी है जैसे मैंने टीडीएस की एंट्री दिखाई है, रिफंड की जो एंट्री मैंने दिखाई है असेसमेंट ईयर में टीडीएस की, वैसे ही एंट्री करनी है। सिर्फ जो टीडीएस रिफंडेबल का जो लेजर है उसकी जगह जो आपका एडवांस टैक्स का जो लेजर होगा उससे आपको लेना है, बाकी एंट्री सेम होने वाली है उस केस में भी, ठीक है। अब इसके अलावा अगर मानकर चलिए आपने लेट से रिटर्न फाइल की, मतलब जो ड्यू डेट है उसके बाद फाइल की, तो उस केस में आपको लेट फी लगती है हज़ार रुपये, पाँच हज़ार, दस हज़ार, इस तरीके से अलग अलग सिचुएशंस में लगती है, ठीक है।
तो उसकी एंट्री भी इस तरीके से होगी। एक बार आप वो भी देख लीजिए। आपको पेमेंट वाचर में एंट्री करनी है, डेबिट करना है लेट फी के लेजर को, इसे आपको रखना है इनडायरेक्ट एक्सपेंस में और जीएसटी वगैरह नॉट एप्लीकेबल रहेगी, ठीक है। इसके बाद क्रेडिट करेंगे बैंक को या कैश को, जिस भी मोड में आपने की हो पेमेंट। और ये याद रखिए, ये जो एक्सपेंस है आपका प्रीवियस ईयर का एक्सपेंस नहीं है, क्योंकि इसे आपने पे किया असेसमेंट ईयर में, तो ये आपका असेसमेंट ईयर में जब आप इसकी रिटर्न फाइल करेंगे, ये भी आपका फाइनेंशियल ईयर होने वाला है किसी असेसमेंट ईयर के लिए, तो जब आप बीस इक्कीस की रिटर्न फाइल करेंगे इक्कीस बाईस में, तो वहां पर आपका ये पी एंड एल में रिफ्लेक्ट होगा लेट फी, INCOME TAX का जो लेट फी है वहां पर रिफ्लेक्ट होगा, क्योंकि INCOME TAX में आप इस सब चीज़ों के लिए प्रोविजन एंट्री नहीं पास कर सकते हैं। कुछ ऐसे एक्सपेंस है जिसको डिसअलाउ किया गया है प्रोविजन के लिए, जब आप उसे एक्चुअली पे करते हैं तभी आप उसके लिए जो एक्सपेंस है वो क्लेम कर सकते हैं, या जब आपको उसकी कोई इनकम रिसीव होती है तभी आप उस इनकम को दिखा सकते हैं। अब मैं सेकेंड सिचुएशन ये मानकर चल रहा हूँ कि जो मैंने प्रोविजन एंट्री की थी वो मैंने परफेक्ट की थी, यानी मैंने जो चार सौ रुपये दिखाए थे लाइबिलिटी उतनी ही मुझे गवर्नमेंट को देनी है, और मैंने टोटल दे दिया है छः सौ रुपये एडवांस टैक्स और टीडीएस को मिलाकर। तो अब मुझे यहाँ पर उसके लिए एंट्री करनी होगी, जो डिफरेंस अमाउंट हमारा बचेगा एसेट साइड उसके लिए एंट्री करनी होगी। यहाँ पर हमें एंट्री क्या करनी होगी, जो हमारा INCOME TAX का है, INCOME TAX पेबल का लेजर, उसे हमें यहाँ पर लेना होगा फोर हंड्रेड हंड्रेड से। ये हमारा इस तरीके से हो गया, यानी यहाँ पर मैं एक्चुअल पे नहीं कर रहा हूँ, असेसमेंट ईयर में गवर्नमेंट को मैं पे नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं एडजस्टमेंट कर रहा हूँ ताकि जो हमारा रेस्ट अमाउंट बचे, जो हमें गवर्नमेंट से रिफंड क्लेम करना है, उसे मैं रिफ्लेक्ट कर सकूँ बैलेंस शीट में, ठीक है। अब मैं क्रेडिट कर रहा हूँ यहाँ पर जो INCOME TAX का हमारा, सॉरी जो एडवांस टैक्स मैंने पे किया है उसका लेजर यहाँ पर थ्री हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर क्रेडिट करूंगा मैं टीडीएस का जो लेजर है उसे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, सॉरी मैंने गलत कर दिया, यहाँ पर मुझे सौ रुपये करना था क्योंकि एडवांस टैक्स तो, एडवांस टैक्स तो मैंने सौ रुपये पे की थी और टीडीएस मेरा आपको पाँच सौ रुपये डिडक्ट हुआ था, तो तीन सौ मैंने टीडीएस से ले लिए, ठीक है। अब इसके बाद आप बैलेंस शीट अगर देखेंगे तो यहाँ पर आपको रिफ्लेक्ट होगा कि टीडीएस मुझे दो सौ रुपये गवर्नमेंट से और लेने बाकी हैं। तो इस केस में जब भी मुझे टीडीएस का रिफंड आ जाएगा, जब भी आए, आ, मैं उसके उस डेट को टीडीएस का एंट्री पास कर लूँगा रिसीट वाचर में। यहाँ पर मैं करूँगा टीडीएस को क्रेडिट दो सौ रुपये से, ठीक है। विथ यहाँ पर मुझे इंटरेस्ट भी मिलने वाली है तो क्रेडिट करूँगा इंटरेस्ट को, जो भी इंटरेस्ट मिलेगी, इंटरेस्ट ऑन टीडीएस रिफंड मानकर चलिए दस रुपये मिलती है फॉर एग्जाम्पल, और बैंक में ही आएगी, तो इस तरीके से एंट्री हो जाएगी। फ्रेंड्स यहाँ पर मैं एक बात और क्लियर कर देना चाह रहा हूँ आपको, जैसे कि मैंने अभी तक जो भी एंट्रीज दिखाई उसमें मैंने दिखाया कि आपको टीडीएस का अमाउंट रिफंड आ रहा है, ठीक है। तो अगर मानकर चलिए आपके केस में कोई भी टीडीएस का अमाउंट है ही नहीं प्रीवियस ईयर में, आपने सिर्फ एडवांस टैक्स पे की है और एडवांस टैक्स का रिफंड आ रहा है, तो आपको सेम एंट्री वैसे ही करनी है जैसे मैंने टीडीएस की एंट्री दिखाई है, रिफंड की जो एंट्री मैंने दिखाई है असेसमेंट ईयर में टीडीएस की, वैसे ही एंट्री करनी है।
सिर्फ जो टीडीएस रिफंडेबल का जो लेजर है उसकी जगह जो आपका एडवांस टैक्स का जो लेजर होगा उससे आपको लेना है, बाकी एंट्री सेम होने वाली है उस केस में भी, ठीक है। अब इसके अलावा अगर मानकर चलिए आपने लेट से रिटर्न फाइल की, मतलब जो ड्यू डेट है उसके बाद फाइल की, तो उस केस में आपको लेट फी लगती है हज़ार रुपये, पाँच हज़ार, दस हज़ार, इस तरीके से अलग अलग सिचुएशंस में लगती है, ठीक है। तो उसकी एंट्री भी इस तरीके से होगी, एक बार आप वो भी देख लीजिए। आपको पेमेंट वाउचर में एंट्री करनी है, डेबिट करना है लेट फी के लेजर को, इसे आपको रखना है इनडायरेक्ट एक्सपेंस में और जीएसटी वगैरह नॉट एप्लीकेबल रहेगी, ठीक है। इसके बाद क्रेडिट करेंगे बैंक को या कैश को, जिस भी मोड में आपने की हो पेमेंट। और ये याद रखिए, ये जो एक्सपेंस है आपका प्रीवियस ईयर का एक्सपेंस नहीं है, क्योंकि इसे आपने पे किया असेसमेंट ईयर में, तो ये आपका असेसमेंट ईयर में जब आप इसकी रिटर्न फाइल करेंगे, ये भी आपका फाइनेंशियल ईयर होने वाला है किसी असेसमेंट ईयर के लिए, तो जब आप बीस इक्कीस की रिटर्न फाइल करेंगे इक्कीस बाईस में, तो वहां पर आपका ये पी एंड एल में रिफ्लेक्ट होगा लेट फी, INCOME TAX का जो लेट फी है वहां पर रिफ्लेक्ट होगा, क्योंकि INCOME TAX में आप इस सब चीज़ों के लिए प्रोविजन एंट्री नहीं पास कर सकते हैं। कुछ ऐसे एक्सपेंस है जिसको डिसअलाउ किया गया है प्रोविजन के लिए, जब आप उसे एक्चुअली पे करते हैं तभी आप उसके लिए जो एक्सपेंस है वो क्लेम कर सकते हैं, या जब आपको उसकी कोई इनकम रिसीव होती है तभी आप उस इनकम को दिखा सकते हैं। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात और क्लियर कर दूं आपको। जैसे कि अभी मैंने लेट फी की एंट्री आपको दिखाई, तो वहां पर मैंने उसे इनडायरेक्ट एक्सपेंस में रखा था, तो जो लेट फी है उसे मैं इनडायरेक्ट एक्सपेंस में रख सकता हूं। इसके अलावा जो इंटरेस्ट मैंने पे किया उसे भी इनडायरेक्ट एक्सपेंस में रख सकता हूं। जो इंटरेस्ट मुझे गेन हुई है उसे मैं इनडायरेक्ट इनकम में रख सकता हूं, लेकिन पेनल्टी को कभी भी हम इनडायरेक्ट इनकम या एक्सपेंस में नहीं रख सकते हैं, उसे हमें कैपिटल के साथ रिड्यूस करना होता है, उसे हम पी एंड एल में कभी भी रिफ्लेक्ट नहीं कर सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा आप। अब इसके अलावा जैसे कि मैंने पे किया, जो भी मैंने इंटरेस्ट पे किया या जो भी मुझे इंटरेस्ट मिला गवर्नमेंट की तरफ से, या जो मैंने लेट फी पे की, ये मैंने एक्चुअली पे कब की, असेसमेंट ईयर में, तो कभी भी मैं इसे प्रीवियस ईयर की न तो इनकम न तो एक्सपेंस मानूंगा, और कोई भी प्रोविजन एंट्री इसको लेते हुए मैं प्रीवियस ईयर में कभी भी नहीं करूंगा, क्योंकि INCOME TAX में कई ऐसे सेक्शन हैं जिसमें साफ तौर पे कहा गया है कि कई सारी ऐसी एक्सपेंसेस है जिसको आप जब एक्चुअली पे करते हैं, या कई सारी ऐसी इनकम है जिसे आप एक्चुअली रिसीव जिस ईयर में करते हैं वो उसी ईयर की इनकम या एक्सपेंस मानी जाती है। तो जैसे कि मेरे केस में अगर आपने असेसमेंट ईयर बीस इक्कीस में जो भी पे किया है एक्सपेंस या जो इनकम आपको मिली है इंटरेस्ट के रूप में, वो आपकी बीस इक्कीस फाइनेंशियल ईयर की इनकम कहलाएगी, क्योंकि ये बीस इक्कीस जो आपका असेसमेंट ईयर है ये आपका उन्नीस बीस के लिए असेसमेंट ईयर है, लेकिन एक्चुअल में अगर मैं इक्कीस बाईस की बात करूं तो उसके लिए ये जो बीस इक्कीस है ये फाइनेंशियल ईयर है। तो जब मैं बीस इक्कीस की कैलकुलेशन करूंगा इक्कीस बाईस में, तो वहां पर जो भी मैंने बीस इक्कीस में एक्सपेंस की है या जो इनकम मुझे गेन हुई है मैं उसे वहां पर दिखाऊंगा। प्रीवियस ईयर में हम उसकी प्रोविजन एंट्री नहीं कर सकते हैं, ये क्लियर रहना चाहिए आपको बात। अब देखिए फ्रेंड्स, कई लोग जो टैली में एंट्री करते हैं वो थोड़ी डिफरेंट भी करते हैं। मैं एक बार आपको वो भी एक बार समझाने की कोशिश करता हूँ। तो देखिए, मैंने आपको पहले भी कहा था कि एंट्री सबकी अलग-अलग हो सकती है, करने का तरीका अलग-अलग हो सकता है, लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर है तो आप किसी भी तरीके से एंट्री करें वो आपकी सही होगी, ठीक है। लेकिन अगर आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो आप किसी दूसरे के एंट्री को देख के कंफ्यूज भी हो सकते हैं। तो एक बार आपको मैं फिर से दोबारा वही एंट्री को दिखा रहा हूँ, लेकिन दूसरे तरीके से दिखा रहा हूँ ताकि आपको ज़्यादा क्लियरिटी मिल जाए। कहीं हो सकता है कि आप किसी और की एंट्री देखें और आप कंफ्यूज हो जाए कि मैंने तो आपको कुछ और बताया था और जो दूसरा व्यक्ति है वो किसी और तरीके से कर रहा है। तो मैं इसीलिए आपको क्लियरिटी देने के लिए फिर से एक दूसरी एंट्री दिखा रहा हूँ दूसरे तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने एक सिचुएशन अभी लिया था जिसमें मैंने बोला था कि असेसमेंट ईयर में मुझे जाकर पता चलता है कि मुझे एक्चुअली ज़्यादा टैक्स पे करनी थी, मेरी लाइबिलिटी ज़्यादा थी, लेकिन मैंने प्रोविज़न कम से किया था, ठीक है। तो उस केस में मैंने एक एंट्री की थी जर्नल वॉचर में, डिफरेंस वाला जो हमने लेजर क्रिएट किया था under capital account difference tax amount का, वो मैंने डेबिट किया था और क्रेडिट किया था मैंने INCOME TAX पेबल के लेजर को, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर मैंने INCOME TAX पेड नाम का ये लेजर बनाया है जो कि मैंने रखा है कैपिटल अकाउंट के अंदर ही, ठीक है। Income tax paid for financial year, मैं यहाँ पर फॉर लिखना भूल गया हूँ, फॉर फाइनेंशियल ईयर 19-20, ठीक है। कई लोग इस तरीके से भी करते हैं, जो प्रोविजन का लेजर वो लोग बना कर आते हैं प्रीवियस ईयर से, जैसे कि मैंने बनाया था, उसे वो असेसमेंट ईयर में आकर हटा देते हैं, ठीक है। हटाने के लिए एक एडजस्टमेंट एंट्री करते हैं, यानी उस अमाउंट, उस लेजर को ब्लैंक करने के लिए, एम्प्टी करने के लिए वो एक एडजस्टमेंट एंट्री करते हैं। तो यहाँ पर वो करते क्या है, डेबिट करते हैं इस तरीके के लेजर को बनाकर INCOME TAX पेड नाम से अंडर कैपिटल अकाउंट, जो भी अमाउंट रहता है प्रोविजन के लेजर में उसे यहाँ पर डेबिट करते हैं। उसके बाद क्रेडिट करते हैं INCOME TAX पेबल का जो मैंने लेजर क्रिएट किया था प्रोविजन नाम से, वो यहाँ पर क्रेडिट कर देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी मैंने आपको केस क्या समझाया कि मेरी लाइबिलिटी ज़्यादा है, मेरी लाइबिलिटी ज़्यादा हो कम हो या इक्वल हो, वो उस केस में हमेशा इसे इस तरीके से पहले रिड्यूस करते हैं। वो यहाँ से इस लेजर को ब्लैंक करते हैं, इसका जो अमाउंट है वो दूसरे लेजर में ले जाते हैं और फिर जब पेमेंट करते हैं तो INCOME TAX पेड नाम का जो वो लेजर बना कर रखते हैं असेसमेंट ईयर में, उसके थ्रू पेमेंट करते हैं। वो हो सकता है उनकी अपनी थिंकिंग हो, एंट्री सब केस में सेम ही होने वाली है, लेकिन ये हो सकता है इस क्लियरिटी के कारण कि ये जो INCOME TAX है पेड हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पर अभी लिखा हुआ है इस लेजर में जो प्रोविजन का लेजर है INCOME TAX पेबल, और ऊपर वाले लेजर में INCOME TAX पेड लिखा हुआ है। तो हो सकता है इस क्लियरिटी के लिए कि जब मैं लेजर देखूं तो मुझे पता चले कि ये पेड हो चुकी है, तो हो सकता है इसी क्लियरिटी के कारण वो इस तरीके से अमाउंट को शिफ्ट करते हो, ठीक है। अब जब वो पेमेंट करते हैं, सॉरी, अब अगर मानकर चलिए जैसे कि एक केस है जिसमें कि आपकी प्रोविजन एंट्री जो आपने की है वो इक्वल है, तो उस केस में सिर्फ आपका ये एंट्री हो जाएगा। उसके बाद जब पेमेंट करेंगे तो आप INCOME TAX पेड का जो ये लेजर इसे ले लेंगे। लेकिन अगर मानकर चलिए आपकी लाइबिलिटी ज़्यादा है टैक्स पे करने की, तो उस केस में फिर से एक एंट्री होगी जो मैं आपको दिखा देता हूँ।
ये नहीं है, यहाँ पर मैंने की है, हाँ। अब क्योंकि अगर आप इस तरीके से एंट्री करते हैं जो अब मैं आपको बता रहा हूँ, तो पहली एंट्री क्या है कि आपका जो प्रोविजन में अमाउंट है वो आप ट्रांसफर कर रहे हैं एडजस्ट करके जो आपने न्यू लेजर क्रिएट किया असेसमेंट ईयर में उसके साथ। जैसे ही उसमें वो अमाउंट ट्रांसफर हो जाता है, फिर एक सेकेंड एंट्री होती है। सेकेंड एंट्री क्या होती है, वो एंट्री ये होती है कि आपको जर्नल वॉचर में फिर से एक एंट्री करनी है जिसमें आपकी लाइबिलिटी रेज हो रही है। मतलब कि असेसमेंट ईयर में आपको पता चलता है कि मुझे तीन सौ रुपये और देने थे, मैंने प्रोविजन एंट्री कम से की थी, तो यहाँ पर डेबिट करते हैं वैसे लोग यहाँ पर कैपिटल अकाउंट को, जो भी अमाउंट उनके केस में हो, जैसे मेरे केस में तीन सौ है। उसके बाद क्रेडिट करते हैं INCOME TAX पेड का जो लेजर उन्होंने लिया था, बनाया था असेसमेंट ईयर में, उसे। तो इस तरीके से भी आप एंट्री कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, तरीके अलग-अलग हो सकते हैं, इसमें कोई मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जो उसका अफेक्ट है, जो रिपोर्टिंग का अफेक्ट है, वो सेम जाना चाहिए। अब कई लोग तो ऐसे भी हैं जो लोग इंडिविजुअल हैं, मैंने कई लोगों को देखा है जो लोग कभी भी प्रोविजन एंट्री नहीं करते हैं प्रीवियस ईयर में, यानी फाइनेंशियल ईयर में। वो क्या करते हैं, जिस ईयर में उन्होंने टैक्स पे किया है, जैसे कि असेसमेंट ईयर में, उस ईयर में सिर्फ एक एंट्री कर देते हैं जब वो टैक्स एक्चुअली पे कर देते हैं उस डेट को। जैसे मानकर चलिए, मैं एक एग्जांपल लूँ कि आपने प्रीवियस ईयर में कोई एंट्री नहीं की, किसी भी प्रकार की नहीं की, मतलब एडवांस टैक्स अगर आपने पे किया तो उसकी की, टीडीएस कटा है तो उसकी की, लेकिन वो जो टैक्स की लाइबिलिटी के लिए हम प्रोविजन एंट्री करते हैं उसकी आपने नहीं की। असेसमेंट ईयर में मानकर चलिए आपने एक जुलाई को टैक्स पे की एक्चुअली INCOME TAX डिपार्टमेंट को, तो उस केस में वो लोग क्या करते हैं कि सीधे जाते हैं पेमेंट वॉचर में, वहां पर क्या एंट्री करते हैं मैं एक बार आपको दिखा देता हूं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस केस में एंट्री कैसे करते हैं, डेबिट करते हैं INCOME TAX पेड का जो लेजर है बनाया है उन्होंने अंडर कैपिटल अकाउंट, उसे उसके बैंक को फिर वो क्रेडिट कर देते हैं, और उसके बाद बस यही एंट्री होती है उनकी, सिर्फ पेमेंट करने की एंट्री होती है। तो ये मैं किन के लिए बता रहा हूँ, कई सारे ऐसे इंडिविजुअल है जो लोग प्रोविजन एंट्री नहीं पास करते हैं प्रीवियस ईयर में, सिर्फ असेसमेंट ईयर में जिस डेट को वो लोग एक्चुअली टैक्स की पेमेंट करते हैं उस डेट को यही एंट्री कर देते हैं पेमेंट वॉचर में। और इसके बाद इसका इफेक्ट कैसे पड़ता है वो भी एक बार आप देख लीजिए। मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्लियरिटी देने की कोशिश कर रहा हूँ अपनी इस वीडियो में, ताकि कोई भी कंफ्यूजन आपके दिमाग में न बचे। और आप मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि ये जो अभी मैंने लास्ट एंट्री बताई कि कई इंडिविजुअल ऐसा करते हैं कि प्रोविजन एंट्री नहीं करते हैं, सिर्फ टैक्स पेमेंट की एंट्री करते हैं, तो आप में से कितने लोग हैं कि जो लोग ऐसी एंट्री करते हैं और कितने लोग ऐसे हैं जो लोग प्रोविजन एंट्री करते हैं, और किनको मेरी बात सही लगी, जो भी अभी तक मैंने बताया, जो भी मैंने तरीके बताए एंट्री को, किनको किनको सही लगी और किनको किनको कमी लगी, वो भी मुझे आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अब देखिए यहाँ पर इसका इफेक्ट क्या हुआ, आपके पास कैपिटल था निन्यानवे हज़ार छः सौ रुपये और उसके बाद वो क्रेडिट साइड था, और ये आपने जो एंट्री की INCOME TAX पेड करने की ये डेबिट साइड है, जिससे आपका बैलेंस रिड्यूस हो चुका है। ठीक है, बाहर चल के देखिएगा तो आपको निन्यानवे हज़ार तीन सौ रुपये ही रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो इस तरीके से एंट्री होती है फ्रेंड्स। तो मैंने ट्राई किया कि मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्लियरिटी दे सकूँ, तो मैंने लगभग ऑलमोस्ट जो मुझे समझ में आया मैंने सारी एंट्री लगभग आपको समझाने की कोशिश की है। हो सकता है कहीं पर कोई एंट्री छूट गई हो तो वो आप मुझे बता सकते हैं। अगर कोई एंट्री नहीं समझ में आ रही है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं कमेंट बॉक्स में बता भी दूंगा।
लेकिन अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा और हो सके तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा friends. Thank you friends for watching my video.